Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे फॉर्मेशन ऑफ यूएन और Cold War के बारे में। तो जैसा कि मैंने पिछले टॉपिक में आपको बताया ही था कि इंपैक्ट क्या रहे वर्ल्ड वॉर के, और मैंने आपको बोला था कि एक एक इंपैक्ट को हम एलोबरेट करके पढ़ेंगे। सो आज हमें यूएन का फॉर्मेशन और Cold War के बारे में समझना है। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं हमेशा की तरह स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. StudyIQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखेंगे तो पिछले सेशन आपके लिए एक्सेस हो जाएंगे। Make sure you watch all those sessions, right. अगर आप पिछले सेशंस नहीं देखेंगे, अगर आप वर्ल्ड वॉर को नहीं समझेंगे, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को, second world war को नहीं समझेंगे, तो उसके बाद के पीरियड से आप कैसे कनेक्ट करेंगे, right. So make sure you watch all those previous sessions. और उन सेशंस में मैंने जो सवाल पूछे हैं उनके जवाब आप मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर देंगे और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर प्रोवाइड कीजिएगा। सो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमें formation of UN and Cold War समझना है। सो आइए एक इंट्रोडक्शन तैयार करते हैं हमेशा की तरह, राइट। सो इंट्रोडक्शन कह लीजिए या बैकग्राउंड कह लीजिए। सो मैंने आपको बताया ही था कि हमने और हमने अच्छी तरह से एस्टेब्लिश भी किया है कि वर्ल्ड वॉर वन के बाद बनी league of nations, है ना। और league of nations कितनी कामयाब रही, कितनी कामयाब नहीं रही, वो हमने भली भांति जो है वो एस्टेब्लिश किया है। और हम ये कंक्लूड कर सकते हैं that League of Nation was an utter failure, right. So that means जितनी भी यूरोपियन शक्तियां हैं, जो एलाइज पावर्स हैं, नॉट जस्ट एलाइज, जो एक्सिस पावर्स भी थी, उनको ये पता चल गया था कि युद्ध जो है, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन और world war to में बहुत नुकसान हुआ था और दोनों ही इन वर्ल्ड वॉर्स के बाद एक बात समझ आ गई थी कि जो वॉर है वो यूरोपियन इकॉनमी के लिए डेवस्टेटिंग है। वो वॉर जो है वो यूरोपियन इकॉनमी को रिकवर या डेवलप नहीं कर सकता, उल्टा बर्बाद कर दिया है। और इससे सबसे बड़ा और सबसे भयानक और लॉन्ग लास्टिंग इंपैक्ट ये रहा कि जो यूरोपियन इकोनॉमीज हैं वो किसके हाथ में चली गई, वो यूएस के हाथ में चली गई। आधा हिस्सा या कुछ हिस्सा या ज़्यादा बड़ा हिस्सा यूएस के हाथ में चला गया और दूसरी साइड एक कंटेंडर बना इकोनॉमी को कंट्रोल करने वाला यूएसएसआर। और ये हमने पिछले सेशन में एस्टेब्लिश किए हैं, मैंने आपको बताया है कि किस तरह यूएस और यूएसएसआर यूरोपियन शक्तियों की इकोनॉमीज को रेगुलेट करने के लिए एक दूसरे को, मतलब एक दूसरे से जो है वो लड़ते रहे वो, राइट। तो खैर आज इस Cold War को ही हम डिटेल में समझेंगे। तो आइए इंट्रोडक्शन के पहले पॉइंट से शुरू करते हैं। I hope अगर आपने पिछले सेशन देखे हैं तो आप समझ पाएंगे आज के जो हम, आज जो भी हम इवेंट पढ़ने जा रहे हैं ना, वो आप भली भांति से कनेक्ट कर पाएंगे उन इवेंट्स के साथ। तो सबसे पहला पॉइंट देखिएगा, after world war two European countries generally lack the wealth and political support. देखिए वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो बड़ी शक्तियां थी, खासतौर पे बड़ी इंपीरियलिस्टिक शक्तियां, ब्रिटेन, फ्रांस, डेनमार्क, बेल्जियम के पास चलो कॉन्गो था, ठीक है। उसके अलावा स्पेन, पुर्तगाल तो वैसे इंपीरियलिस्टिक शक्तियां तो थी, लेकिन इनके पास इन्होंने युद्ध में डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं किया था, तो इनको अब इंक्लूड नहीं करेंगे। उसके अलावा जर्मनी इंपीरियलिस्टिक शक्ति नहीं था, लेकिन नुकसान तो हुआ ही। यूएसएसआर का इंडिजिनस आप कह सकते हैं इंपीरियलिज्म था, यूरोप से या एशिया से बाहर जो है वो कुछ खास कॉलोनीज एक्वायर नहीं कर सका, ठीक है। सो खास तौर पे ब्रिटेन, फ्रांस, डेनमार्क जैसे जो इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र हैं, इनकी वेल्थ को तो धक्का पहुंचा ही था, लेकिन इनके पॉलिटिकल सपोर्ट को भी एक बहुत बड़ा जो है वो पुश लगा था। क्यों? क्योंकि इनकी कॉलोनीज ने इनका साथ देना बंद कर दिया था, क्योंकि इनकी कॉलोनीज पर इनकी हुकूमत तब तक थी जब तक ये स्ट्रांग थे, और world war ii के बाद ये देश हो गए वीक इकोनॉमिकली। तो अब इनकी कॉलोनीज ने इन्हें आंखें दिखानी शुरू कर दी कि भैया अब तुम छोड़कर चले जाओ, और हुआ भी, क्योंकि हमने डीकॉलोनाइजेशन देखा है उसके बाद, राइट। देखिए डीकॉलोनाइजेशन के मैंने आपको तीन फेज कराए, मैंने आपको तीन फेजेस में बताया था डीकॉलोनाइजेशन होगा। पहला, first phase of decolonisation is the decolonisation of the new world, जब लैटिन अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका से ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन और पुर्तगाल की कॉलोनीज जो है वो हटी थी, राइट, और नए राष्ट्र एस्टेब्लिश हुए थे। उसके बाद अफ्रीका से सेकंड कॉलोनाइजेशन हमें अब देखने को मिल रहा है, राइट, और थर्ड कॉलोनाइजेशन, ये सारे हम समझेंगे एक एक करके, not colonisation but decolonisation, right. So देखिएगा पहला पॉइंट क्या है, after world war II, European countries generally lacked the wealth and political support necessary to suppress far away revolts. Far away revolts कहाँ हो रहे हैं? उनकी कॉलोनीज में। उन रिवॉल्ट्स को सप्रेस करने के लिए पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल सपोर्ट इन कॉलोनी, इन इंपीरियलिस्टिक राष्ट्रों के पास नहीं है। They also faced opposition from new super powers. और दूसरी चीज जो नई सुपर पावर्स उभर कर आई, the US and the Soviet Union, both of which had taken position against colonialism. दोनों ही राष्ट्र क्या कह रहे हैं कि कॉलोनियलिज्म या जो इंपीरियलिस्टिक एक्सपेंशन है उसको बंद किया जाए, उसके अगेंस्ट है, राइट। सोवियत यूनियन क्यों अगेंस्ट है? क्योंकि सोवियत यूनियन कहता है कि ये जो इंपीरियलिज्म है ये कैपिटलिज्म की ही देन है, या जो कैपिटलिज्म, या उल्टा कह लीजिए कि कैपिटलिज्म इंपीरियलिज्म की देन है। और दूसरी साइड यूएस क्या कहता है कि दुनिया को फ्री करना है, फ्रीडम, डेमोक्रेसी सबको देनी है हमें। इन्होंने डेमोक्रेसी का बीड़ा उठा रखा है और इन्होंने जो है वो कैपिटलिज्म को खत्म करने का, ठीक है। सो दोनों ही जो है वो क्या है, एंटी कॉलोनियल शक्तियां हैं, और दोनों ही विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया की सबसे बड़े दो शक्ति के ध्रुव के रूप में उभर कर आए, यूएसए एंड यूएसएसआर। सो जो इंपीर, जो ट्रेडिशनली इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, डेनमार्क जैसे, इनके पास यूरोप में पैसा नहीं है, इनके पास यूरोप में पॉलिटिकल अथॉरिटी नहीं है, क्योंकि या तो इनके ऊपर यूएस का कंट्रोल है, यूएस, यूएस का दबाव है, या तो यूएसएसआर का।
और इनकी जो कॉलोनीज हैं वो इनके जो कॉलोनियल सब्जेक्ट्स हैं वो इनकी बात मानने से मना कर रहे हैं, और ये मदद भी नहीं मांग सकते यूएसए से और यूएसएसआर से कि हमारे कॉलोनीज को सप्रेस करने में हमारी मदद करो। सो दैट मीन्स, ये समझ रहे हैं आप, ये सारे मैं डिकोलोनाइजेशन के कारण बता रहा हूं कि डिकोलोनाइजेशन क्यों हुआ, उसमें जो मास्टर कंट्रीज हैं या जो मदर कंट्रीज हैं उनकी कमजोरी क्या थी कि उनकी वेल्थ खत्म हो गई थी वर्ल्ड वॉर की वजह से और उन्हें इंटरनेशनल सपोर्ट भी नहीं था दो एग्जिस्टिंग बड़ी शक्तियों का, क्योंकि दोनों ही क्या हैं, एंटी कॉलोनियल हैं। भले ही दोनों के इकोनॉमिक मॉडल्स अलग-अलग हों, लेकिन एक कॉमन ग्राउंड है कि दोनों ही एंटी कॉलोनियल हैं। और भले ही दोनों जो हैं वो इनडायरेक्ट तरीके से कॉलोन-, कॉलोनाइजेशन कर रहे हों, इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन, क्योंकि यूएसएसआर कर रहा है पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन, वो अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को थोप रहा है, और यूएसए अपने इकोनॉमिक सिस्टम को थोप रहा है। समझ रहे हैं आप? आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे समझ आ जाएगा, अभी नहीं आया समझ में तो। और अगर आपको कभी ऐसा लगे ना कि मेरे को चौहान सर की बातें समझ नहीं आ रही हैं, तो उसके लिए एक बहुत बड़ा कारण मैं ये कह सकता हूँ कि बैकग्राउंड प्रिपेयर्ड नहीं होगा। हमेशा बोलता हूँ, पिछले सेशन पढ़ते हुए आइए, मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी के साथ जुड़ते हुए आइए, तभी आगे आ, तभी आज का जो सेशन चल रहा है और आगे आने वाले सेशंस के साथ आप डीपली कनेक्ट कर सकेंगे। क्योंकि ये कोई, क्योंकि आपने मेरे सेशन अगर फॉलो करें तो आप जानते हैं कि हम जो है वो फैक्ट्स नहीं इकट्ठा करते, ज़्यादा फैक्ट्स नहीं, ज़्यादा फैक्ट्स के पीछे नहीं भागते, हम कॉन्सेप्ट प्रिपेयर करते हैं। और मैं कोई आपको अमेज नहीं करना, शॉक एंड ऑ नहीं करना, यानी कि कोई यहाँ पर मैं, अ, मार्केटिंग टैक्टिक्स यूज़ नहीं कर रहा, मैं आपको ब्रूटल ट्रुथ्स बताता हूँ। मैं आपको सिंपल सी बात बोलता हूँ कि परसेप्शन जनरेट कीजिए, एक तरह से दुनिया को मत तोलिए, राइट। मैं आपकी इमेजिनेशन को, आपके सोचने की क्षमता को एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहा हूँ। सो अगर आप चाहते हैं कि आपकी आंसर राइटिंग सुधरे तो पिछले सेशंस देखते आइएगा। मैं बार-बार बोलता हूँ और बहुत, और अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं ना तो आप इस बात से बिल्कुल सहमत होंगे कि पिछले सेशंस थॉरली देखने ही चाहिए विशाल सर के, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगर ऐसा है तो मुझे कमेंट में बताइएगा ताकि बाकी बच्चे भी पढ़ें कि ऐसा ही है, राइट, अकेला मैं ही ना बोल रहा हूं, <laughs> है ना। नेक्स्ट देखिएगा, there are, there was a complete transformation in the world, world map, in the world map after second world war, mainly because of two reasons. Complete transformation in the world map. देखिए आज मैं आपको वर्ल्ड मैप नहीं दिखाऊंगा, मैंने आपको दिखाया था 1938 के बाद का, फिर 1959, फिर 1974, फिर 2008 तक के मैंने वर्ल्ड मैप आपको दिखाया है कॉलोनीज के, कि कहाँ कहाँ पर किस समय कहाँ कहाँ पर कॉलोनीज थी, किस किस की थी, और तो ये सारे मैप्स मैंने आपको दिखाए हैं, राइट, जिनमें से ये तीन मैप तो मैंने आपको रिसेंटली दिखाए हैं, और अगर पिछले नहीं मैप्स तो पिछले सेशन में जाइए, वहां से देखिए उन मैप्स को, बहुत ज़रूरी है उन मैप्स को फॉलो करना, right. So second world war के बाद मैप चेंज हुआ, क्यों? क्योंकि डीकॉलोनाइजेशन हुआ। देखिए जर्मनी से उसकी भूमि छीनी गई, वो तो अलग बात है, वो तो यूरोप में हुआ, वो तो वॉर के इमीडिएट कंसिक्वेंसेज है। लेकिन 45 से लेकर पूरा फिफ्टीज का डेकेड, पूरा सिक्सटीज का डेकेड, पूरा सेवेंटीज का डेकेड डीकोलोनाइजेशन चलता रहा है। अफ्रीका में भारत से पहले भारत और साउथ ईस्ट एशिया के अन्य देशों से ब्रिटेन की वो हटी, कॉलोनीज हटी, फिर उसके बाद ब्रिटेन की कॉलोनीज अफ्रीका से हटी, फ्रांस की कॉलोनी इंडो चाइना से, और मतलब कहने का मतलब अफ्रीकन रीजन जो है वो जो फ्रेंच कंट्रोल में था वो डिकोलोनाइज हुआ, डच ईस्ट इंडीज डिकोलोनाइज हुआ, राइट। सो इस तरह जो है वो मैप बदला है, और वो मैप किस तरह बदलता गया मैंने आपको दिखाया भी है इन तीन, इन, ये तीन सालों के मैप में, राइट। पिछले सेशन देखिएगा वहां पर है। नाउ रीजन देख लेते हैं, टू मेन रीजन क्या क्या है। A large number of nation in Asia and Africa became independent, तो ये तो हम जानते हैं अच्छे से। और polarisation because of cold war, cold war की वजह से देश जो है वो आपस में जुड़े। कौन से दो खेमे बने? कैपिटलिस्ट राष्ट्रों का और कम्युनिस्ट राष्ट्रों का। कैपिटलिस्ट राष्ट्रों का लीडर बन के उभरा यूएसए और कम्युनिस्ट राष्ट्रों का लीडर बन के उभरा यूएसएसआर, राइट। सो वो लाल छाया और नीली छाया जो मैंने आपको पिछले मैप में दिखाई थी, वो दो, वो जो है वो एक नया मैप आप कह सकते हैं कि नया मैप बना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अचानक से बहुत सारे देश जो हैं वो यूएसएसआर के साथ जुड़ गए या अचानक से बहुत सारे देश जो हैं वो यूएसए के मतलब जो कैपिटलिस्ट रिजीम है इसमें जुड़ गए, धीरे धीरे करके, right. So over the period आगे बढ़ते हैं। नाउ नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, there was new process of decolonisation. Decolonisation को समझते हैं। डीकोलोनाइजेशन हुआ, वैसे डीकोलोनाइजेशन पे ग्रेट डील मैं आपको बता चुका हूं पहले, लेकिन चलो फिर से देखते हैं। In some areas it was peaceful and orderly. देखिए डीकोलोनाइजेशन कुछ जगहों पर तो पीसफुल था, यानी कनाडा में जैसे एक कानून बनाकर डीकोलोनाइज कर दिया गया, साउथ अफ्रीका में भी पीसफुल था लगभग, युद्ध हुए हैं लेकिन फिर भी चलो वो इंटरनल सिविल वॉर थे। साउथ अफ्रीका में, उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी लगभग जो है वो पीसफुली डीकोलोनाइज कर दिया गया। और भी पीसफुल डीकोलोनाइजेशन के एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन ज़्यादातर राष्ट्रों में क्या हुए हैं, रिवॉल्ट हुए हैं नेशनलिज्म के, राइट। अब वो रिवॉल्ट हो सकते हैं कि आक्रामक रहे हों या भारत में एक मिक्सचर रहा, एक कि आक्रामक रिवॉल्ट तो हुए ही हैं, लेकिन पैसिव अग्रेसिव जो है वो, अ, क्या बोलते हैं नेशनलिस्ट मूवमेंट भी रहा, तो मिक्सचर भी रहा कुछ देशों में। कुछ देशों ने लड़ झगड़ कर जो है वो आज़ादी प्राप्त करी इन कॉलोनीज से, और फिर आज़ाद होने के बाद जो है वो कई फेजेस रहे। कुछ देश जो है वो सक्सेसफुल डेमोक्रेसी में कन्वर्ट हो गए जैसे कि इंडिया, कुछ देश जो है वो डिक्टेटरशिप बन के रह गए, ठीक है। कुछ देश कुछ समय तक डिक्टेटरशिप बन के रहे, फिर सक्सेसफुल डेमोक्रेसी बनी, और कुछ देशों में शुरुआत में सक्सेसफुल डेमोक्रेसी थी लेकिन बाद में फेलियर हो गया और फिर से वो डेमो, या तो वो, अ, किसी तरह की डिक्टेटरशिप में आ गए या तो वो कॉलोनी में कन्वर्ट हो गए फिर से, या हो सकता है कि किसी और ने एक्वायर कर लिया या सिविल वॉर छिड़ गया वहाँ पे। सो काफ़ी सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं। आगे हम डिकोलोनाइजेशन पर जब मैं एक स्पेशल स्पेसिफिक अलग से टॉपिक लूँगा उस डीकोलोनाइजेशन के टॉपिक में हम कंट्री दर कंट्री देखेंगे कि जैसे कि भारत की बात तो हम भारत के इतिहास में करते हैं, लेकिन अफ्रीका को जब हम उठाएंगे, अफ्रीका के डीकोलोनाइजेशन को समझेंगे तो कंट्री दर कंट्री उठाएंगे कि कौन सा देश किससे आज़ाद हुआ, किसकी सरकार बनी, कितने समय तक चली, कंटेम्प्रेरी तक लेकर आएंगे। वो हमारा थोड़ा सा माइक्रो एनालिसिस के टॉपिक हो जाएंगे। मैंने बोला ना पहले फाउंडेशन क्रिएट करनी है हमें, फिर हम माइक्रो एनालिसिस पर बढ़ेंगे, है ना। खैर, now in many others independence was achieved only after a pro-, protracted revolution, यानी कि एक रेवोल्यूशन के बाद ही जो है वो इंडिपेंडेंस अचीव की गई, ठीक है, जिसमें भारत एक एग्जांपल बनता है, पाकिस्तान भी रख लीजिए, चलो श्रीलंका वगैरह। A few newly independent countries acquired stable governments. देखिए कुछ में स्टेबल, स्टेबल गवर्नमेंट आ गई, जैसे कि भारत में स्टेबल गवर्नमेंट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, भारत में भी ऑलमोस्ट इमीडिएटली कह सकते हैं क्योंकि शुरुआत के तीन साल तो दंगे रहे, पचास में जाके स्टेबल गवर्नमेंट भारत में इलेक्शन होने के बाद आप कह सकते हैं कि स्थायी गवर्नमेंट पचास के बाद एस्टेब्लिश हुई। उससे पहले प्रोविजनल गवर्नमेंट थी, वो स्टेबल थी, लेकिन दंगे तो चलते ही रहे, है ना। Others were ruled by dictators, कुछ पे डिक्टेटर्स ने रूल किया या मिलिट्री जुंटास ने। अब देखिए ये जो जितने भी देश हैं, मान लीजिए कोई अफ्रीका का कोई एक लाइक कॉन्गो ही है, ठीक है, बेल्जियम के कंट्रोल में है कॉन्गो, ठीक है, या और कोई भी है जिम्बाब्वे, मोजाम्बिक, जो जितने भी कंट्रीज है, फॉर एग्जांपल कोई भी एक अफ्रीकन कंट्री है जो किसी भी यूरोपियन कंट्री के कंट्रोल में है, राइट, वहां पर जो आर्मी होगी उसमें यूरोपियन कंट्रीज क्या करते थे, नेटिव्स को भर्ती करते थे आर्मी में। दैट मीन्स नेटिव्स को वो भर्ती तो करेंगे और कुछ वो हायर रैंक तक भी पहुंच जाएंगे वो नेटिव्स। दैट मीन्स उस यूरोपियन कंट्री, फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए कोई ब्रिटिश कंट्री की कॉलोनी है, मान लीजिए सूडान, इजिप्ट में, राइट, वहां के जो नेटिव लीडर्स हैं वही जो है वो अपने इंपीरियलिस्टिक शासकों के खिलाफ जो है वो मोर्चा खोल देंगे और एक सैन्य म्यूटनी होगी। और सैन्य म्यूटनी के बाद जो तख्ता पलट होगा, जो कॉलोनिस्ट वहां से छोड़कर जाएंगे, उसके बाद वो सैन्य शक्तियां क्या बना देंगी, एक मिलिट्री डिक्टेटरशिप बना देगी। इसके पीछे जो तर्क दिया जाता है वो ये है कि शुरुआत में केओटिक माहौल होता है तो एक डिक्टेटरशिप या एक स्ट्रांग सरकार, राइट, डिक्टेटरशिप भी कह सकते हैं आप, लेकिन एक बेटर शब्द रहता है, एक स्ट्रांग गवर्नमेंट होनी बहुत ज़रूरी होती है ताकि माहौल जो है वो स्टेबल किया जा सके, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल स्टेबिलिटी लाई जा सके नेशन में, और फिर उसके बाद जो है वो आप डेमोक्रेटिक सरकार एस्टेब्लिश करने की तरफ बढ़ सकते हैं, राइट। लेकिन जो मिलिट्री डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश हुई वो हर जगह इस तरह की बेनेवोलेंट डिक्टेटरशिप नहीं थी, उन्होंने कई जगहों पर ऑपरेशन किया है अपने ही लोगों का।
ठीक है, फॉर डेकेड्स और एंड्योर्ड लॉन्ग सिविल वॉर, कई लंबी जो है वो सिविल वॉर चली। अब देखिए इनके एग्जाम्पल्स मैंने बोला ना, इनके एग्जाम्पल्स जो है मैं आपको स्पेसिफिकली अलग टॉपिक में दूंगा, क्योंकि अफ्रीकन डीकोलोनाइजेशन पर एक अलग से टॉपिक लेंगे, वहां से मैं आपको कंट्री दर कंट्री सबका स्टेट दूंगा, सबके एग्जाम्पल दूंगा कि कहाँ पर स्टेबल गवर्नमेंट बनी अफ्रीका में, कहाँ पर मिलिट्री डिक्टेटरशिप बनी, कितने कितने लंबे तक समय, समय तक चली, कहाँ पर सिविल वॉर चले, फिर कहाँ पर जो है वो यूएस का इंटरवेंशन हुआ या ब्रिटिश फोर्सेस का या यूनाइटेड नेशन के पीस कीपिंग फोर्सेस का इंटरवेंशन कहाँ कहाँ हुआ, ठीक है, उन सबको समझेंगे हम। सोमालिया की बात कर रहा हूं वैसे मैं। आगे बढ़ते हैं। Some European governments welcomed a new relationship with their former colonies, others contested decolonization militarily. ठीक है, अब देखिए, अब जैसे ब्रिटेन है, ब्रिटेन को भारत छोड़ना पड़ा 1945 के बाद, क्योंकि पक-, 1945 के बाद ये बात क्लियर हो गई थी कि अब ब्रिटेन जो है वो भारत को कंट्रोल नहीं कर सकता, ब्रिटेन के पास रिसोर्सेज नहीं थे। उनमें कई सारे कारण हैं, मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं पूरे वो, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री वाले सेशन पर जाइए, जो मैंने आपको अंतिम के जो पीरियड है, राइट, नाइनटीन फोर्टीज़ के बाद के जो सेशन ले लिए हैं मैंने, वहाँ पर मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया कि क्यों अंग्रेजों ने छोड़ा भारत, विश्व युद्ध के बाद भारत को छोड़ने के क्या कारण थे, ठीक है। सो कई जगहों पर तो जो यूरोपियन गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने क्या कहा, they welcomed new relationship with their former colonies. उन्होंने भारत को छोड़ा, अंग्रेजों ने भारत को छोड़ा और भारत के साथ वो एक अच्छा रिलेशनशिप बनाकर रखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने कई कोशिश करी कि डोमिनियन स्टेटस ले लो, डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए तो चलो कॉमनवेल्थ में ही जुड़ जाओ, कॉमनवेल्थ में नहीं जुड़ना है तो चलो इंडिपेंडेंट हो जाओ, बट स्टिल भी स्टिल कॉमनवेल्थ में जुड़ने का ऑप्शन आपके लिए खुला रहा है, खुला रखते हैं हम, राइट। तो भारत कॉमनवेल्थ का हिस्सा है, अपनी मर्जी से है, जब चाहे तब छोड़ दे। सो इस तरह का अच्छा रिलेशनशिप जो है वो अपनी कॉलोनीज के साथ एस्टेब्लिश किया गया कई इंपीरियलिस्टिक शास-, शा-, शासकों द्वारा, जिसमें भारत और पाकिस्तान का एग्जाम्पल दिया जा सकता है, ठीक है। कई जगहों पर कंटेस्ट हुआ, राइट, यानी कि जो यूरोपियन शक्तियां हैं वो अपनी कॉलोनीज छोड़ने को तैयार नहीं थे, लाइक डचेस जो हैं वो ईस्ट इंडीज में अपनी कॉलोनीज छोड़ने को तैयार नहीं थे, right. Now, during World War II, Japan itself being a significant imperial power drove the European powers out of Asia. ठीक है, अब जापान का एग्जाम्पल लेते हैं जो डिकोलोनाइजेशन के लिए तैयार नहीं था, कॉलोनीज छोड़ने को तैयार नहीं था। देखिए, Japan being an Asian country, जब इन अदर एशियन कंट्रीज पर अपना जो है वो इंपीरियल इंपीरियलिस्टिक शक्ति जो है वो एस्टेब्लिश करने जा रहा था, फॉर एग्जांपल मान लीजिए इंडो चाइना है, वियतनाम, कंबोडिया, लाओस है, तो इन देशों को ऐसा लगा कि जो जापान है वो हमें लिबरेट कर दे, राइट। उनको यह भ्रम हुआ कि जापान हमें लिबरेट करने आया है इन यूरोपियन शक्तियों से और फिर हम आज़ाद हो जाएंगे।
लेकिन उन्होंने बहुत गलत एंटिसिपेट किया था कि Japan is not one of the imperialist nation, but Japan खुद एक इंपीरियलिस्टिक नेशन था। और जो ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है, इनको ऐस-, इनका ये मानना था कि यूरोपियंस ही इंपीरियलिस्ट हैं, जापान तो हमें लिबरेट करने आया है। तो जब 1945 के बाद जापान हारा, या उन 1942 से 1945 तक भी रखी है, ठीक है, इस बीच में जब ये यूरोपियन शक्तियां जो है वो मलाया, सिंगापुर, ठीक है, और इंडो चाइना से जब फ्रांस ब्रिटेन हटे और वहाँ पर जापान ने एक्वायर किया सिस्टम, तो वहाँ के नेटिव्स जो हैं, जो बहुत समय से ब्रिटेन और फ्रांस के खिलाफ लड़ रहे थे, उन्होंने जापानीज को कहा कि आप यहाँ पर कॉलोनीज मत एस्टेब्लिश कीजिए, और फिर जापानीज के खिलाफ वो लड़ना शुरू हुए, यानी कि उनका स्ट्रगल खत्म नहीं हुआ, ठीक है। सो देखिएगा, during world war two Japan itself being a significant imperial power drove the European powers out of Asia. 42 से 45 तक यूरोपियन शक्तियों को, सभी यूरोपियन शक्तियों को तो नहीं, कुछ वहां पर रह गई थी, बट मेजर इंडो चाइना से फ्रांस को हटा दिया, ठीक है, बर्मा तक जो है वो ब्रिटेन को हटा दिया, और नीचे डच ईस्ट इंडीज को काफी हिस्से तक हरा दिया था, पा-, पापुआ न्यू गिनी वाले को छोड़कर, राइट। आगे बढ़ते हैं। Now after the Japanese surrender in 1945, लेकिन जापान को 1945 में सरेंडर करना पड़ा। Local nationalist movements in former Asian colonies campaigned for independence rather than a return to European colonial rule. 1945 में जब जापान हारा तो ब्रिटेन फ्रांस, ब्रिटेन फ्रांस और डेनमार्क डचेस की बेशर्मी आप कह सकते हैं कि उनको ये लगा कि अब हम वापस जाते हैं और अपनी कॉलोनीज री एस्टेब्लिश करते हैं, लेकिन जो नेशनलिस्ट मूवमेंट है वो वहां पर स्ट्रांग हो गई थी अब, क्योंकि ये लोग कमजोर हो गए थे। लेकिन इनकी मंशाएं तो यही थी कि हम वहां पर अपनी कॉलोनीज को वापस एस्टेब्लिश करें, लेकिन जो बड़ी शक्तियां हैं यूएस और यूएसएसआर, वो नहीं चाहता था कि कॉलोनीज बने, वो चाहते थे कि हमारा इकोनॉमिक सिस्टम बने, राइट। और आइडियोलॉजिकली वो इंपीरियलिस्टिक शक, इंपीरियलिज्म के खिलाफ थे या कॉलोनियल एस्टेब्लिशमेंट्स के खिलाफ थे, राइट। सो यहाँ पर जो नेशनलिस्ट मूवमेंट है उन्होंने बढ़ चढ़कर जो है वो फिर से विरोध किया यूरोपियन शक्तियों का, और उन्होंने अपने आप को आज़ाद तो कर लिया, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट्स वहां पर बने रहे। In many cases as in Indonesia and French Indo China, Indonesia Dutches के कंट्रोल में, French Indo China obviously France के कंट्रोल में, कंबोडिया, लाओस और Vietnam. These nationalist had been guerrilla fighting the Japanese after European surrenders, यानी कि 1942 से 45 तक ये नेशनलिस्ट गुरिल्ला फोर्सेस जो हैं वो लड़ती रही जापान से, जापानीज फोर्सेस से।
ठीक है, और were former members of colonial military establishments. These independent movements often appealed to the United Nations for support. अब देखिए 1945 के बाद इन्होंने united nations को अपील किया कि आप अब आइए और हमारा ये झगड़ा सुलझाइए, हमें वापस जो है वो कॉलोनीज में एस्टेब्लिश नहीं होना, हमें इंडिपेंडेंट राष्ट्र में कन्वर्ट होना है। ठीक है, देखिएगा अब एक एक करके जो है वो फिर वो देश आज़ाद हुए। Korea was freed in 1945। Japan की डिफीट के बाद कोरिया जो है वो 1945 में आज़ाद हुआ। The US relinquished the Philippines in 1946। US ने फिलीपींस को 1946 में छोड़ा। याद होगा मैंने आपको बताया था यूएस ने फिलीपींस जो है वो स्पेन से लिया था। ठीक है, कौन सी वॉर में आप मुझे तुरंत बताएंगे उस वॉर का टाइमलाइन क्या रहा है। यूएस और स्पेन के बीच में जो वॉर रही है जिसके रिजल्ट में फिलीपींस जो है वो स्पेन से यूएस ने ले लिया, फिर फाइनली फिलीपींस 1946 में यूएस ने छोड़ा है। ठीक है, यूएन के इंटरवेंशन की वजह से कामयाब हो सका। तो यहाँ पर ये हमारे पास एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल बनता है कि कहाँ कहाँ पर यूएन कामयाब रही है। कोरिया के आज़ाद होने में यूएन कामयाब रही है, लेकिन हम भली भांति जानते हैं कि कोरिया आज़ाद तो हुआ लेकिन नॉर्थ और साउथ कोरिया में बट गया, और नॉर्थ जो है वो यूएसएसआर के इन्फ्लुएंस में आया और साउथ जो है वो यूएसए के इन्फ्लुएंस में आया। ये बात हम जानते हैं भली भांति। ठीक है, वैसे आगे हम पहुंचेंगे इस कंक्लूजन तक कि यूएसएसआर और यूएसए में कैसे बटा कोरिया। ठीक है, आगे देखते हैं। Now Britain left India 1947। ठीक है, 1947 में भारत छोड़ना पड़ा। पैलेस्टीन से ब्रिटेन गया 1948 में, इजिप्ट से ब्रिटेन गया 1956 में, and withdrew from Africa in 1950s और नाइनटीन, और अन्य अफ्रीकन जितने भी कॉलोनीज हैं वहां से फिफ्टीज और सिक्सटीज तक। यानी कि अब देखिए लेट नाइनटीन फोर्टीज में डिकॉलोनाइजेशन शुरू होता है world war ii के बाद, और लेट नाइनटीन सिक्सटीज तक ब्रिटेन का डिकॉलोनाइजेशन, मतलब ब्रिटेन की जितनी भी कॉलोनीज हैं वो खत्म हो जाती हैं, वो डिकॉलोनाइज हो जाती हैं सारी। ठीक है, लेकिन अभी भी ब्रिटेन की कुछ कॉलोनीज बची हैं, कुछ आइलैंड्स बचे हैं, right. From various island protectorates in nineteen seventies and eighties, islands जो प्रोटेक्टोरेट्स हैं वो नाइनटीज, सेवेंटीज और एटीज़ में छोड़े, लेकिन अभी भी कुछ बचे हैं, right. And from Hong Kong, और अंत में देखिएगा हांगकांग जो है वो ब्रिटेन ने 1997 में डिकॉलोनाइज किया है। तो ये ब्रिटेन के आपको पता होने चाहिए। खैर इनके बाद बारे में हम ग्रेट डील में पढ़ेंगे भी आगे, क्योंकि हम देखेंगे ना जब अरब कॉन्फ्लिक्ट क्या है तो पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट वहां पर आएगा, तो ये डेट वहां पर निकल कर आएंगी। ठीक है, उसके अलावा अफ्रीकन कॉन्फ्लिक्ट्स मैंने बताया, अफ्रीका के डिकॉलोनाइजेशन को आपको समझाऊंगा मैं, तो वहां पर हम डिटेल में पढ़ेंगे ही, लेकिन अभी मोटा मोटा ज्ञान मैंने बोला फंडामेंटल, पहले फंडामेंटल क्रिएट करते हैं, बेसिस क्रिएट करते हैं, है ना। नेक्स्ट देखिएगा फ्रेंच कहाँ से छोड़ेंगे, फ्रेंच छोड़ेंगे Vietnam, Laos, Cambodia. So Vietnam 1954 and gave up its North African colonies by 1962। जो नॉर्थ अफ्रीका में बड़ा सा नीला सा पैच नजर आता है ना सहारा में, वो 1962 में जाकर छोड़ा किसने, फ्रेंच ने, ठीक है। Portugal gave up, gave up its African colonies in nineteen seventies. Portugal की अफ्रीकन कॉलोनीज नाइनटीन सेवेंटीज में खत्म हुई। और Macau was return to Chinese, Chinese in nineteen nineteen. Macau जो है वो नाइनटीन नाइनटीन में जाकर चाइना को वापस किया गया, नाइनटीन नाइनटी नाइन, सॉरी, नाइनटीन नाइनटी नाइन में जाकर चाइना को वापस किया गया। तो डीकॉलोनाइजेशन पर एक अलग से एक एक करके हम पढ़ेंगे इनको डिटेल में, अभी केवल आपके पास बेसिक एग्जांपल्स होने चाहिए। और डीकॉलोनाइजेशन का बेसिक फंड आपको पता होना चाहिए कि यूरोपियन शक्तियों की बस का नहीं था कि इन कॉलोनीज को कंट्रोल करके रखें, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको बताया ना, कॉलोनाइजेशन वाज अ साइकिल, एक कॉलोनीज को प्रोटेक्ट करना है तो दूसरी कॉलोनी एक्वायर करनी पड़ेगी, राइट। और डीकॉलोनाइजेशन भी एक रिवर्स साइकिल है कि एक कॉलोनी चली गई तो दूसरी कॉलोनी भी चली जाएगी, तो तीसरी कॉलोनी भी चली जाएगी, सारी कॉलोनीज खत्म हो जाएंगी, right. So colonisation and decolonisation both are cycles. आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ united nations, ठीक है। united nations कैसे बना अब हम समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं याल्ता कॉन्फ्रेंस को। याल्ता कहाँ है? रशिया में, याद रखना है आपको, ठीक है। याल्ता कॉन्फ्रेंस से यूएन एस्टेब्लिश होता है, ठीक है। आज हम केवल यूएन के एस्टेब्लिशमेंट से जुड़े हुए कुछ कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे। यूएन एज अ टॉपिक मैं अलग से पढ़ाऊंगा, पूरा का पूरा यूएन, यूएन की जितनी भी मतलब जो भी ब्रांचेस, जो भी यूएन करता है और किया है आज तक, वो सारी चीज़ें हम अलग से एक टॉपिक में कवर करेंगे। आज मैं केवल जो world war ii के बाद का जो ग्लोबल सिनेरियो रहा है उसके हिसाब से आपको यूएन बता रहा हूँ कि क्या मतलब क्या इंपॉर्टेंस थी उस समय यूएन की, क्यों बना यूएन, वो सारी चीज़ों पे आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, इन 1945 तीन बड़े जो है वो आपको पॉलिटिकल शक्तियों के, पॉलिटिकल, अ, व्यक्तित्वों का नाम आपको याद रखना है, ठीक है, पर्सनैलिटीज का नाम याद रखना है। सबसे पहला है चर्चिल, विंस्टन चर्चिल, ठीक है। रूजवेल्ट, चर्चिल कौन है? ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर रहे। रूजवेल्ट कौन है? यूएस के प्रेसिडेंट रहे। और स्टालिन जो है वो आप मान सकते हैं सोवियत रशिया के जार मान लीजिए, जार तो नहीं है लेकिन चलो स्टालिन जो है वो सोवियत रशिया के प्रेसिडेंट रहे, ठीक है। The leaders of Britain, US and Soviet Union respectively met at Yalta in Soviet Union and took the decision to set up a new organization to replace the League of Nations, ठीक है। सो याल्ता कॉन्फ्रेंस की इंपॉर्टेंस क्या है कि चर्चिल, रूजवेल्ट और स्टालिन, आपने एक पिक्चर भी देखी होगी, बहुत फेमस है कि एक बेंच पे ये तीनों जन बैठे हैं, ठीक है। चर्चिल बैठे हैं एक साइड, मतलब लेफ्ट साइड चर्चिल बैठे हैं, बीच में बैठे हैं रूजवेल्ट और इधर बैठे हैं स्टालिन, ठीक है। तो ये एक बेंच पे बैठे होते हैं, तो वो याल्ता कॉन्फ्रेंस की ही फोटो है, right. Subsequently a conference was held in San Francisco. इसके बाद एक कॉन्फ्रेंस हुई सैन फ्रांसिस्को यूएस में फ्रॉम अप्रैल 25 1945। इसके बारे में आगे डिस्कस करते हैं, लेकिन पहले याल्ता कॉन्फ्रेंस की बात करते हैं। सो याल्ता कॉन्फ्रेंस में चर्चिल, रूजवेल्ट और स्टालिन ने यह डिसाइड किया कि league of nations को हटाकर उसकी जगह एक नया ऑर्गेनाइजेशन लाया जाए, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं league of nations की कमियां क्या थी भाई, क्या ऐसी जरूरत पड़ गई कि league of nations हटानी ही थी? तो मैंने आपको बताया ना, league of nations की सबसे बड़ी समस्या ये थी कि league of nations जो है वो कुछ ही बड़ी शक्तियों को मदद करता था, जैसे कि ब्रिटेन और फ्रांस, ठीक है। यूएसएसआर उसका हिस्सा ना के बराबर बना, ठीक है। जर्मनी भी बना, लेकिन कुछ जर्मनी का कुछ फायदा नहीं हुआ, और यूएसए ने तो अपनी दूरी जो है वो बनाकर ही रखी। लेकिन चर्चिल जो कि रिप्रेजेंट करते हैं पुराने ऑर्डर को, पुराने इकोनॉमिक ऑर्डर को ब्रिटेन के, रूजवेल्ट, और लेकिन वो जीत तो गए हैं द्वितीय विश्व युद्ध, लेकिन उनकी इकोनॉमिक हालत इस, इस तरह की नहीं है कि वो पुराने इकोनॉमिक ऑर्डर को अब संभाल कर आगे चला सके, ठीक है। रूजवेल्ट रिप्रेजेंट करते हैं यूएस को, यानी कि रूजवेल्ट रिप्रेजेंट करते हैं पुराने एग्जिस्टिंग पुराने ऑर्डर को अब आगे चलाएगा कौन, आगे बढ़ाएगा कौन, यानी कि जो कैपिटलिस्ट ऑर्डर है, कैपिटलिस्ट ऑर्डर ऑफ इकोनॉमी को आगे बढ़ाकर रखने की जिम्मेदारी यूएस के पास चली गई। पहले यूके के पास थी, अब यूएस के पास शिफ्ट हो गई। और स्टालिन रिप्रेजेंट करते हैं दूसरा खेमा, दूसरा खेमा कौन सा है, कम्युनिज्म का, ठीक है। एक ये दूसरा नए तरीके का इकोनॉमिक ऑर्डर उभर कर आया है, ठीक है, कम्युनिज्म। और कम्युनिज्म डायरेक्टली चैलेंज करता है किसे, कैपिटलिज्म को। लेकिन इस धरती, ये धरती इतनी बड़ी है कि दोनों को, दोनों शक्तियों को, कैपिटलिज्म को और कम्युनिज्म को एक हार्मनी के साथ रहना है, क्योंकि अगर दोनों को ही फलना फूलना है तो world war three को टालना पड़ेगा। और world war ii को टालने के लिए league of nations बनाई गई थी, जो कि पूरी तरह अपने काम में नाकामयाब रही। इसीलिए एक ऐसा नया ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जिसमें ओल्ड एग्जिस्टिंग कैपिटलिस्ट ऑर्डर भी काम कर सके और नया कम्युनिस्ट इकोनॉमिक ऑर्डर भी काम कर सके, और सिचुएशन इस हद तक ना बिगड़ जाए कि तीसरा विश्व युद्ध फिर से छिड़ जाए, तीसरा विश्व युद्ध छिड़ जाए, राइट। तो इसीलिए एक लीग बनाना, एक ऑर्गेनाइजेशन, एक फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन बनाना जरूरी है, और league of nation की जगह एक नया ऑर्गेनाइजेशन बनाना जरूरी है। इसीलिए यहाँ पर united nations बनाया गया। united nations इसीलिए कहा गया क्योंकि दोनों खेमे, capitalist as well as communist राष्ट्रों को, दोनों को रिप्रेजेंटेशन मिली। मैंने आपको बताया था ना, पांच मुख्य राष्ट्र, यूएस, यूके एंड फ्रांस आपके आए कैपिटलिस्ट राष्ट्रों में से, और दूसरी साइड यूएसएसआर और चाइना आपके आए किसमें, जो क्या बोलते हैं इन्हें, कैपिटलिस्ट राष्ट्र, राइट। सो दोनों दोनों तरह के राष्ट्र यूनाइट हो गए एक दूसरे के साथ, ताकि तीसरा विश्व युद्ध टाला जा सके और ग्लोबल पीस बनाया जा सके, ताकि दोनों ही, दोनों ही आइडियोलॉजीज जो हैं वो खुलकर बिजनेस कर सके, ठीक है, मोटे तौर पे। आगे देखिए, सब्सिक्वेंटली अब देखिए, पहले तो याल्ता कॉन्फ्रेंस हुई, ये डिसाइड किया गया कि एक नई ऑर्गेनाइजेशन बनानी है। अब एक नई कॉन्फ्रेंस हुई सैन फ्रांसिस्को में, US, from 25 April to 1945। The conference was attended by 50 nations, 50 राष्ट्रों द्वारा ये कॉन्फ्रेंस अटेंड की गई। On 26 June the conference adopted the United Nations Charter. देख रहे हैं आप, 26 जून को यूनाइट याल्ता कॉन्फ्रेंस में ये तीन शक्तियां जो डिसाइड कर कर आई थी, 50 राष्ट्रों ने ये बात 26 जून को सैन फ्रांसिस्को में मान ली, राइट, कि एक united nations नया जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जिसमें सबको या दोनों, दो जो बड़ी ग्लोबल शक्तियां हैं उन दोनों ग्लोबल शक्तियों को रिप्रेजेंटेशन हो ताकि पीस बना रहे। क्योंकि league of nations की सबसे बड़ी गलती यह रही कि उसने यूएसएसआर को पहले इंक्लूड नहीं किया था। Alright, so this was the United Nations Organization. कौन था यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन? जो इन देशों ने जो चार्टर माना वो क्या बना उससे? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन एस्टेब्लिश हुआ। ठीक है, 50 राष्ट्रों ने जो 26 जून को सैन फ्रांसिस्को में इन 50 राष्ट्रों ने इस, अ, जो ये जो चार्टर है united nations का, इसको एक्सेप्ट किया और एक नया ऑर्गेनाइजेशन एस्टेब्लिश हुआ जिसको कहा गया यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। और united nations इसलिए कहा गया क्योंकि दुनिया के ज़्यादातर डेवलपिंग डेवलप्ड राष्ट्र तो जुड़े ही थे इसमें, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली दोनों साइड, दोनों पक्ष यानी कि capitalist as well as communist राष्ट्र इसमें थे, राइट, ठीक है। और यूनाइटेड इसलिए कहा गया क्योंकि सभी का एम यही था कि ग्लोबल पीस एस्टेब्लिश करना है। युद्ध जो है वो सबके लिए ही बुरा है, राइट, ग्लोबल लेवल का युद्ध सबके लिए बुरा है। Now, which was based on the principle of sovereign equality of all peace loving states. कि जितनी भी पीस लविंग स्टेट्स हैं, देखिए प्रिंसिपल याद रखेंगे आप, यूएन का प्रिंसिपल क्या है? Sovereign equality of all peace loving states. सभी पीस लविंग स्टेट्स क्या हैं? बराबर हैं, कोई भी खास नहीं है। क्योंकि league of nations के ड्रॉबैक में एक बात पॉइंट ये रखी जाती है कि जो World War वन की जीतने वाली जो शक्तियां हैं, ब्रिटेन, फ्रांस, ठीक है, इटली वगैरह, इटली, जापान, इनको ज़्यादा जो है वो सहूलियत मिली है league of nations में, लेकिन united nations में सभी बराबर हैं, right. The purpose of UN was to maintain international peace. क्या पर्पस है यूएन का? कि इंटरनेशनल पीस बनाकर रखना है एंड सिक्योरिटी, डेवलप, नेक्स्ट चीज develop friendly relations among nations. जो पुरानी चली आ रही समस्याएं हैं, राइट, लाइक जैसे भारत और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान की जो समस्याएं हैं 47 के बाद, उसको रिजॉल्व करने के लिए यूएन को आगे आना पड़ता है, और आई भी है यूएन आगे, और दोनों ही राष्ट्र अपनी समस्याओं को यूएन के पास लेकर जाते हैं कि समाधान कीजिए।
ठीक है। सिमिलरली जो पैलेस्टीन, जॉर्डन, इसराइल का जो कॉन्सेप्ट है वहां पर भी यूएन को इंटरवीन करना पड़ता है। अफ्रीका में जो सिविल वॉर चले वहां पर यूएन ने इंटरवीन किया। साउथ ईस्ट एशिया में जो सिविल वॉर चले या जो भी दंगे वहां पर रहे वहां पर भी यूएन को इंटरवीन करना पड़ा। कोरिया में जो समस्या है वहां पर भी यूएन इंटरवीन करता है, राइट। सो नॉट जस्ट जो मतलब मिलिट्री मदद देता है, लेकिन उसके अलावा भी हर पॉसिबल मदद करने की कोशिश करता है यूएन अपने एंड से, ठीक है, ताकि फ्रेंडली रिलेशंस बन सकें और रिलेटिव पीस क्रिएट हो सके अर्थ पे। Achieve international cooperation and be a centre for harmonising the actions of nation, ठीक है। सभी नेशंस जो हैं वो एक सिंक्रोनाइजेशन, एक हार्मनी के साथ काम करें आपस में, उसका सेंटर जो है वो यूएन बना रहे। क्योंकि अगर मान लीजिए कल को कोई एक और ऐसा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन उठकर आ जाता है और वो बोलता है कि हम यूएन की बातों को नहीं मानेंगे, हम यूएन की बातों को डिफाई करते हैं, राइट, और उनके जो मेथड्स हैं वो यूएन के मेथड के बिल्कुल अपोजिट हैं। यूएन कहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा डिप्लोमेटिकली मामला सुधारा जाए, और वो नया ऑर्गेनाइजेशन कहता है, वो नया ऑर्गेनाइजेशन कहता है कि युद्ध से जो है वो मामले सुलटाए जाएं, है ना। तो यहाँ पर ऐसा ना हो, इसलिए एकमात्र सेंटर बने इंटरनेशनल हार्मनी क्रिएट करने का। ये भी यूएन के लिए एक बहुत ज़रूरी काम है कि यूएन की जगह कोई और ना ले ले, right. Now to carry out these objectives, six principal organs of United Nations Organization were created. ये सिक्स प्रिंसिपल ऑर्गन्स क्या हैं, कौन कौन सी काउंसिल है, इकोनॉमिक सोशल काउंसिल, ठीक है, उसके अलावा जो इंटरनेशनल कोर्ट वगैरह हैं, इनको जब मैं आपको यूएन को डिटेल में पढ़ाऊंगा ना, ठीक है, वहां पर हम पढ़ेंगे। देखिए इन्हीं टॉपिक्स को, डीकोलोनाइजेशन को मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा और, अ, कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट ले जाऊंगा आपको, ठीक है। लेकिन पहले मैंने बोला ना फंडामेंटल क्रिएट करते हैं, पहले बेस बनाते हैं, उसके बाद हम माइक्रो एनालिसिस पर उतरेंगे। वो टॉपिक्स माइक्रो एनालिसिस के हैं, पहले बेस क्रिएट कर लेते हैं, राइट, आगे बढ़ते हैं। Now the creation of many new independent nations, some of which occupied strate-, अब देखिए ये जो नए देश बने, अब इन देशों को कॉलोनाइज इसीलिए ही किया गया था क्योंकि कुछ कारण है। उन कारणों में से पहला यह है कि उनकी स्ट्रेटेजिक प्लेसमेंट, वो ऐसी जगह पर धरती पर मौजूद हैं कि उनकी मौजूदगी से बहुत सारे जो है वो काम निकल आते हैं। यानी कि मान लीजिए कोई पैसिफिक ओशियन में आइलैंड है तो वो कोलिंग स्टेशन की तरह काम कर सकता है, क्योंकि मान लीजिए अगर किसी को जापान से, अगर किसी को मान लीजिए मैक्सिको जाना है और उसको पैसिफिक पार करके जाना पड़ेगा और बीच में अगर उसकी शिप का कोल खत्म हो गया तो वो, मतलब जब कोल से शिप चलते थे, बीच में अगर उसकी शिप का कोल खत्म हो गया तो फिर कहाँ जाएगा वो। इसीलिए बीच में जो आइलैंड्स हैं उनको प्रोक्योर करना ज़रूरी है ताकि उनको कोलिंग स्टेशंस की तरह यूज़ किया जा सके, ठीक है। उसके अलावा जैसे भारत है, ठीक है, भारत की ईस्ट एशिया से वेस्ट एशिया को कनेक्ट करने की जो ये इंपॉर्टेंट ये जो पोजीशन है, इसी की वजह से भारत इतना फला फूला, तो ये भारत की स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, ठीक है। सिमिलरली अफ्रीका जो है वो, अफ्रीका क्या करता है, अफ्रीका अटलांटिक ट्रेड को इंडियन ओशियनिक ट्रेड से कनेक्ट करता है। ये अफ्रीका, अफ्रीका में जो सदर्न टिप है उसकी अलग प्लेसमेंट है, ठीक है, ईस्टर्न और वेस्टर्न अफ्रीकन जो कॉलोनीज है उनकी अलग इंपॉर्टेंस थी। तो वही है, देखिएगा, the creation of many new independent nation some of which occupied strategic locations. ये जो नए देश बने ये कुछ स्ट्रेटेजिक लोकेशंस रखते थे। अब यहाँ पर देखिए, स्ट्रेटेजिक लोकेशंस केवल ट्रेड के लिए बेनिफिशियल नहीं है, ठीक है, ये ऑल्सो इंपॉर्टेंट है कि युद्ध के समय इनका क्या इस्तेमाल है। युद्ध के समय ये रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्स, रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड कर सकती है, that means military, naval, air force का बेस यहाँ पर जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट किया जा सकता है, ताकि मान लीजिए ये मेडागास्कर है आपका, ये आपके मॉरिशस के आइलैंड है, ठीक है, अगर ये हिंद महासागर है, ये इंडियन पेनिनसुला है, ये अफ्रीका का पेनिनसुला है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पेनिनसुला है, तो ये जो मॉरिशियन आइलैंड्स हैं यहाँ पर अगर आप नेवल और एयरफोर्स का बेस बनाते हैं तो पूरे इंडियन ओशन में आप मोबिलाइज कर सकते हैं अपनी नेवी को या अपने एयरफोर्स को, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट पोजीशन है। यहाँ से आप भारत पर भी प्रेशर बना सकते हैं, अरब, अरब पे भी प्रेशर बना सकते हैं, अफ्रीका पे प्रेशर बना सकते हैं और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज पे भी प्रेशर बना सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं तो आप आर्कटिक पे भी प्रेशर बना सकते हैं, एंटार्क्टिक पे, नॉट आर्कटिक, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक, मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है ये, right. So strategic locations, other of which possessed significant natural resources. कुछ ऐसे देश बनाए गए जहां पर नेचुरल रिसोर्सेज बहुत है। सीरिया को क्यों अलग किया गया, इराक को क्यों अलग किया गया? तेल है वहां पर, भर भर के तेल है, ठीक है, बहुत तेल है। ईरान का कॉन्फ्लिक्ट क्यों है? तेल है। जॉर्डन पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट क्यों है? खैर वो आगे समझाऊंगा क्यों है, ठीक है, वो स्ट्रेटेजिक प्लेसमेंट है उस देश की। उसके अलावा अफ्रीका में ऐसे देश हैं, नेचुरल रिसोर्सेज है, not just oil wealth but iron ore, coal, rubber, coffee, बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज निकल रहे हैं अफ्रीका से। And most of which were desperately poor, और ज्यादातर देश जो है वो डेस्परेटली पुअर है, not just poor, they are desperate. वो को-, किसी भी कागज पर साइन करने को तैयार है, बस उनकी सरकार को पैसा देके स्टेबल कर दीजिए आप। इस चीज का फायदा उठाया यूएस की सीआईए ने, बहुत फायदा उठाया कि अफ्रीकन कंट्रीज जो हैं वो टॉर्मेंटेड हैं, पॉलिटिकली स्टेबल नहीं है, तो उनकी गवर्नमेंट्स को फंड करें ताकि उनके ऑयल पर सीआईए या अन्य जो ये वेस्टर्न ऑयल बड़े जो जाइंट्स हैं इनका कंट्रोल रहे। खैर ये मैं आपको ऑयल वॉर्स तक पहुंचाऊंगा, सीआईए क्या है, सीआईए किस तरह काम करता है, हम ये भी समझेंगे, ठीक है।
सो डेस्परेटली पुअर राष्ट्र हैं जो कि यूएसए या यूएसएसआर का यानी कि कम्युनिस्ट राष्ट्रों का या कैपिटलिस्ट राष्ट्रों के साथ साथ मिलना चाहिए उनको, किसी का भी, उनको पैसे चाहिए, बहुत पुअर है वो। Now altered the composition of United Nations and political complexity of every region of the globe. इन वजहों से जो है वो बहुत कॉम्प्लेक्सिटीज बढ़ी है। आज अगर देखा जाए तो टेंशन कहाँ है? अरेबियन रीजन में टेंशन है बहुत, ठीक है, अफ्रीका में टेंशन है, जहां पर रिसोर्सेज ज़्यादा है ना वहां पर टेंशन सबसे ज़्यादा है। यूरोप में टेंशन नहीं है, यूरोप में रिसोर्सेज भी नहीं है ज़्यादा, ठीक है, यूरोप में रिसोर्सेज हैं लेकिन रिलेटिवली कम है। अफ्रीका में बहुत रिसोर्सेज हैं इसलिए पॉलिटिकली अनस्टेबल है। अरब में दुनिया भर का ऑयल वेल्थ है, अगर अरेबियन कंट्रीज अपने ऑयल वेल्थ को सही तरीके से इस्तेमाल करें तो ग्लोब को डोमिनेट कर सकते हैं वो। एक समय पर मुस्लिम शक्तियों ने डोमिनेट भी किया है, काफ़ी लंबे समय तक किया है इनफैक्ट, ठीक है। लेकिन वेस्टर्न शक्तियां मजबूत क्यों बन गई? कई कारण हैं, आप मुझे कमेंट में बताएंगे उनमें से कुछ बेसिक कारण कि वेस्टर्न शक्तियां जो हैं वो एशियाटिक शक्तियों से मजबूत क्यों, क्यों हो गई या अफ्रीकन शक्तियों से मजबूत क्यों हो गई, जबकि हमारे पास ज़्यादा रिसोर्सेज है उनके मुकाबले। हम अपने ही रिसोर्सेज का बेहतर तरीके से इस्तेमाल क्यों नहीं कर सके? उन्होंने हमारे रिसोर्सेज का अपने फायदे के लिए बेहतर इस्तेमाल कैसे करा, राइट। सो जो भी रिसोर्स रिच रीजन है वो डिस्प्यूट है, वो डिस्प्यूट का मतलब वहां पर डिस्प्यूट है ही आज की डेट में भी, ठीक है। आगे देखिएगा, The newly independent nations that emerged in 1950s and 1960s became an important factor in changing the balance of power within the United Nations. ठीक है, united nations के बीच नए जो देश, अब देखिए धीरे धीरे एक एक करके नए देश बनते गए। अब वो नए देश किससे मदद मांगते थे? यूनाइटेड नेशन से मदद मांगते थे कि हमारे यहाँ पर डिक्टेटरशिप चल रही है, इसको हटा दो, हमारे यहाँ पर ये, हमारे यहाँ पर कॉलोनी की समस्या है, इसको हटाइए, हमारे यहाँ पर गरीबी है, गरीबी हटाओ आकर, ठीक है, हमारे यहाँ पर भुखमरी है, बीमारियाँ हैं, हमारी मदद कीजिए। तो किससे मदद मांग रहे हैं वो? यूनाइटेड नेशन से। बदले में क्या कह रहे हैं कि हम आपको अपने रिसोर्सेज प्रोवाइड करेंगे, मार्केट खोलेंगे अपने लिए, आप, आपके लिए, मतलब अन्य देशों के लिए मार्केट खोलेंगे अपनी, ठीक है, आपकी वैक्सीन्स लगाएंगे, आपकी फार्मास्यूटिकल कंपनीज को जगह देंगे हमारे देश में दवाइयाँ बेचने के लिए, right. So became an important factor in changing balance of power. अब बैलेंस ऑफ पावर यूएन में क्यों बदला? क्योंकि देखिए यूएन अगर पैसे नहीं दे पा रहा है तो मान लीजिए चाइना स्ट्रांग होता जा रहा है, तो ऐसी अफ्रीकन कंट्रीज को चाइना उधार दे रहा है, तो यूएन में जो है वो, यानी कि यूएन में चाइना का पलड़ा जो है वो भारी होता जा रहा है। पांच राष्ट्र है ना मुख्य, मैंने आपको पांच राष्ट्र बताए ना मुख्य, कौन कौन से हैं? ब्रिटेन, यूएस, फ्रांस, यूएसएसआर और चाइना, जो कि बाद में रशिया में कन्वर्ट हुआ, रशिया और चाइना, ये पांच मुख्य राष्ट्र हैं।
और ये जो पांच मुख्य राष्ट्र हैं ये अपने हिसाब से यूएन को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आजकल चाइना का बोलबाला है। Within the United Nations. In 1946 there were 35 member states. UN में टोटल कितने मेंबर थे 1946 में? 35 in the United Nations. As the newly independent nations of third world joined the organization. Third world किसे कहा जाता है? एशिया, साउथ ईस्ट एशिया और अफ्रीकन कंट्रीज को थर्ड वर्ल्ड कहा जाता है। तो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज ने ज्वाइन किया। By 1970 the membership had swelled to 127। 1970 तक आते आते united nations में 127 देश जुड़े थे, ठीक है। तो ये बात हम भली भांति समझते हैं, ये डिकोलोनाइजेशन की वजह से हुआ है, है ना। Now these new member states had a few characteristics in common. ये जो नए मेंबर स्टेट्स हैं ये कॉमन थे एक दूसरे से। क्यों थे common? They were non white. सबसे पहली बात तो वो नॉन वाइट हैं, या तो वो ब्लैक्स हैं, या तो वो ब्राउन्स हैं, या तो वो एशियन जो भी एथनिक्स हैं, एथनिसिटीज हैं, राइट। सभी के सभी डेवलपिंग इकोनॉमी है। अब देखिए यहाँ पर ना कॉन्ट्राडिक्शंस है, कौन सी इकोनॉमी डेवलपिंग है और कौन सी इकोनॉमी डेवलप्ड है, ये कैपिटलिस्ट राष्ट्रों ने ही डिफाइन किया हुआ है। दैट मीन्स उनकी डेफिनेशन के हिसाब से कोई राष्ट्र डेवलप्ड या डेवलपिंग कहलाता है, ठीक है। तो ये वैसे मतलब सोचने वाली बात है, लेकिन आप जो मानेंगे उनको डेवलपिंग, हमें तो उन्हीं की डेफिनेशन माननी पड़ेगी ना, क्योंकि उन्हीं, उन्हीं ने ही जो है वो हमारा सिलेबस लिखा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमें सोचना नहीं है, हमें अपने दिमाग को बंद नहीं रखना। हमारा सिलेबस उन राष्ट्रों ने लिखा है, हमें पढ़ना भी पड़ेगा, हमें फॉलो भी करना पड़ेगा, बट दैट डजेंट मीन कि हम अपने तरफ से सोचना बंद कर दें, right. Now facing internal problems, non white है, डेवलपिंग इकोनॉमी है, डेवलप्ड नहीं है, इंडस्ट्रियलाइज्ड नहीं है, ब्यूरोक्रेसी स्ट्रांग नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रांग नहीं है, जुडिशियल और लेजिस्लेटिव एस्पेक्ट स्ट्रांग नहीं है, सिविल वॉर छिड़े हुए हैं, इंटरनल प्रॉब्लम्स बहुत सारी हैं। सिविल वॉर नहीं है तो फिर internal social problems, economic problems बहुत हैं, ठीक है। That were the result of their colonial past. और ऐसा नहीं है कि वो उनका नेचुरल नेचर है, उनके कॉलोनियल पास्ट की वजह से भी। अब देखिए भारत भी आज जो है वो ब्रिटेन से हिम्मत कर रहा है कि हमें रेपरेशंस दीजिए, आपने जो हमें लूटा है वापस कीजिए सामान, राइट। कोहिनूर हीरा मांगा जाता है, कोहिनूर हीरा का तो एग्जाम्पल दिया जाता है, लेकिन और भी रेपरेशंस मांगे जाते हैं। सिमिलरली कई अफ्रीकन कंट्रीज अपने जो मास्टर कॉलोनिस्ट रहे हैं, जो उनके इंपीरियलिस्टिक शक्तियों ने जिन, जिन्होंने उन पर शासन किया है, उनसे रेपरेशंस मांग रहे हैं कि पैसा दीजिए हमें, आपकी वजह से हमारी जो है वो सोसाइटी। और यूएन में भी यही बात उठाई उन्होंने कि आप इंपीरियलिस्टिक शासकों की वजह से हमारी सोसाइटी, हमारा जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है वो इतना दुर्बल है, ठीक है, इसको बलवान बनाने के लिए आपको हमें मदद करनी ही पड़ेगी, राइट।
Which sometimes put them at odds with European countries, क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज को डायरेक्टली उन्होंने चैलेंज किया। अब यूएन में डोमिनेट तो यूरोपियन कंट्रीज ही कर रही हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज डोमिनेट नहीं कर रही हैं, राइट। बट यूएन का मोटो यही है कि सभी इक्वल रहेंगे, सभी को जो है वो इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी। And made them suspicious of European style government structures, political ideas and economic institutions. देखिए, जो मैं बार-बार सवाल उठाता हूं कि जो European style of economic, economic institutions हैं या जो पॉलिटिकल आइडियल्स हैं या जो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर है, ये सभी के सभी डिजाइंड हैं ताकि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी बनी रहे, चलती रहे। ठीक है, ये बात मैं बार-बार बोलता हूं कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी एस्टेब्लिश होने के लिए एक खास तरीके का क्या चाहिए, खास तरीके का इकोनॉमिक स्ट्रक्चर चाहिए। खैर वो तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी ही है ही। खास तरीके का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर चाहिए जिसमें डेमोक्रेटिक हो सके तो प्रेसिडेंशियल या लेजिस्ले या क्या बोलते हैं एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर हो। खास तरीके की सोसाइटी चाहिए जो कि आपस में लड़ रही हो, बटी हुई हो, ठीक है, ऊंच और नीच हो, फाइनेंशियल गैप हो सोसाइटी में बहुत बड़ा। तो खैर कैपिटलिज्म जब मैं एक्सप्लेन करूंगा तब इन सारी चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे कि क्या कैपिटलिस्ट राष्ट्र में क्या क्या इंपॉर्टेंस है। तो ये जो नए थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है ना, जैसे हम इंडिया में थर्ड वर्ल्ड कंट्री में बैठे हैं, तो मेरे अंदर भी यही सवाल है, राइट। मेरे जैसे कई लोगों के अंदर ये सवाल है कि ये जो European style of government Bharat ने अडॉप्ट किया है, ये उसी कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी को प्रमोट करता है और ये उसी इंपीरियलिस्टिक आइडियोलॉजी को इम्प्रूव नॉट मतलब डायरेक्टली नहीं प्रमोट करता, लेकिन बढ़ तो उसी डायरेक्शन में रहा है ये कहीं ना कहीं, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखें आज़ाद होने के बाद भारतीय मजदूर किसान तब भी गरीब था और 70-75 साल के बाद आज भी गरीब है, और इसमें कोई एक सरकार का दोष नहीं है, पूरा का पूरा ये जो वेस्टर्न स्ट्रक्चर है ये ऐसा ही है कि जो गरीब है वो गरीब रहे और जो अमीर है वो अमीर होता जाए। तो यही सवाल जो है वो इन थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज ने यूएन में आकर उठाए, जो कि डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट का कारण बने इन यूरोपियन कंट्रीज के साथ, क्योंकि इन यूरोपियन कंट्रीज ने ही ये स्टाइल ऑफ गवर्नमेंट एस्टेब्लिश किए हैं, ये पॉलिटिकल आइडियाज डराइव किए हैं, उनको क्रेडिबिलिटी प्रोवाइड करी है, इन, इन्हीं की बनाई हुई यूनिवर्सिटीज ने उनको क्रेडिबिलिटी प्रोवाइड करी है, राइट। और इन्हीं के ही बैंकिंग, इन्हीं के ही बड़े इंटरनेशनल बैंक्स हैं। तो ये सवाल है, ये सवाल मेरा भी है, आगे देखेंगे क्या ये आपको सवाल पूछना चाहिए और इसको हम किस तरह जो है वो अपने सिलेबस में लेकर आएंगे, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दुनिया पूछ रही है, ठीक है। और धीरे-धीरे लोग जागरूक होंगे कि ये जो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, ये जो स्टाइल ऑफ गवर्नमेंट है, इससे फ़ायदा किसका हो रहा है। क्योंकि आज के डेट में मैं आपको क्लियरली बोल सकता हूँ, जो इकोनॉमिक सिस्टम है ना, इससे फ़ायदा हो रहा है द वेल्दिएस्ट 1% को, 99% पॉपुलेशन को फ़ायदा नहीं हो रहा है। हमें ऐसा सिस्टम चाहिए जिससे 99% सभी को फ़ायदा हो।
अभी जो सिस्टम है उससे केवल एक परसेंट को फायदा हो रहा है। अगर आप डिसएग्री करते हैं तो भारत में देख लीजिए कितनी परसेंट जनता जो है वो अमीर है। अब देखिए अमीर मैं पैसे से नहीं गिनता, प्रॉस्पेरिटी देख लीजिए ना, खुशी कितनी है लोगों के अंदर, प्रॉस्पेरिटी कितनी है, लाइक लाइफस्टाइल कितना अच्छा है लोगों का, क्राइम से हमें लाइफस्टाइल का भी पता चल जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now these countries also became vocal advocates किस चीज के, ऑफ कंटिन्यूइंग डिकोलोनाइजेशन। अब एक एक कंट्री जो ये आज़ाद होती गई वो अन्य देशों को डिकोलोनाइज करने के प्रति जो है वो आवाज़ उठाती गई। यानी कि 47 के बाद भारत ने यूएन में यही आवाज़ उठाई कि अन्य जो कॉलोनीज हैं, चाहे वो साउथ ईस्ट एशिया में रही हो, एशिया में रही हो या अफ्रीका में रही हो, उनको डिकोलोनाइज किया जाए। ठीक है, with the result that the UN assembly was often ahead of the Security Council on issues of self governance and decolonisation. अब देखिए security council जो है वो उन छह मुख्य जो इंस्टीट्यूशंस हैं यूएन के उनमें से एक है, यूएन असेंबली भी उनमें से एक है, राइट। सो यूएन असेंबली और उनकी security council में क्या डिस्प्यूट रहा डीकोलोनाइजेशन को लेकर, ये मैं आपको जब डीकोलोनाइजेशन एज वेल एज यूएन पर जब स्पेसिफिक टॉपिक लेकर आऊंगा वहां पर यह फंडा क्लियर होगा। लेकिन अभी आप ये मान लीजिए कि जो कॉलोनिस्ट राष्ट्र हैं या थे, ब्रिटिश, फ्रांस जैसे, और जो नए राष्ट्र बने लाइक भारत जैसे, जो नए राष्ट्र बने जो आज़ाद हुए, इनके बीच में एक खींचतान रहा डिकोलोनाइजेशन को लेकर। नॉट जस्ट भारत लेकिन अफ्रीका के भी कई राष्ट्र, कई विद्वान, इनके बीच में खींचतान रहा है कि डिकोलोनाइजेशन करना है, और दूसरी पक्ष बोलता रहा है कि अभी हम रेडी नहीं है इनको डिकोलोनाइजेशन। मतलब जो इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र है ना वो हमेशा यही बहाना देता रहे कि हमारे जो सब्जेक्ट है, हमारे जो कॉलोनियल सब्जेक्ट है, they are not ready for freedom yet. Bharat में भी तो यही बोलते रहे ना वो। 1917 में मोंटेगू ने भारत में डिक्लेयर किया कि हम भारत में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट लेकर आएंगे, ठीक है, लेकिन बाद में वो यही बहाना लगाते रहे कि भारतीय अभी तैयार नहीं है रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के लिए, ठीक है, जब भारतीय तैयार हो जाएंगे तब हम भारत को आजाद कर देंगे, ठीक है। तो ये खींचतान जो है वो काफी लंबे तक, लंबे समय तक चलती रही, ठीक है। सेल्फ गवर्नेंस और डीकोलोनाइजेशन की बहस जो है वो यूएन में चलती रही, और जिसके तहत डीकोलोनाइजेशन हुआ भी बड़े लेवल पर, राइट। किसमें? 1950s, 60s, 70s, इनफैक्ट मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक डीकोलोनाइजेशन चलता रहा। इवेंचुअली धीरे धीरे कई सारे राष्ट्र या मैक्सिमम राष्ट्र आज डीकोलोनाइज्ड है, ठीक है, कुछ एक आइलैंड्स ही बचे हैं। आगे बढ़ते हैं। Now These nations pushed the UN towards accepting resolutions for independence for colonial states and creating a special committee on colonialism, demonstrating that even though some nations continue to struggle for independence, in the eyes of international community, the colonial era has colonial era was ending.
तो ऐसे राष्ट्र डीकोलोनाइज हो गए जिसमें भारत पाकिस्तान को आप रख सकते हैं, ठीक है, श्रीलंका जैसे राष्ट्रों को आप रख सकते हैं, जो 47 इजिप्ट को आप रख सकते हैं, पैलेस्टीन को आप रख सकते हैं, ये राष्ट्र जो है वो डिकोलोनाइज हो गए। अब इन राष्ट्रों ने प्रेशर डालना शुरू किया यूएन पर कि अन्य राष्ट्रों को भी डिकोलोनाइज किया जाए, ठीक है, नॉट जस्ट एशियाटिक मतलब इंडिया और मतलब इंडिया के आसपास के देश, लेकिन साउथ ईस्ट एशिया के देशों ने भी इन्होंने प्रेशर डाला यूएन में कि एक अलग से कमेटी बनाई जाए, एक स्पेशल कमेटी का गठन किया जाए कॉलोनियलिज्म पे, जो कि रिपोर्ट तैयार करे कि किस देश को, क्योंकि देखिए जो इंपीरियलिस्टिक शक्तियां हैं वो तो यही बोल रही थी ना कि हमारे जो सब्जेक्ट्स हैं ये अभी डिकोलोनाइजेशन के लिए तैयार नहीं है। तो जो डीकोलोनाइजेशन के, के लिए जो बार बार प्रेशर डाल रहे थे, उन देशों ने क्या कहा कि हम एक काम करते हैं, कमेटी बनाते हैं और वो कमेटी इस बात पर थरो रिसर्च करेगी कि कौन सा देश कब तक डीकोलोनाइजेशन के लिए तैयार नहीं है, कौन से देश में कब तक जो है वो ऐसे हालात बनेंगे कि उसको आज़ाद किया जा सकता है। क्योंकि जितने भी इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र हैं वो तो ये चाहते थे ना कि ज़्यादा से ज़्यादा लंबे समय तक हमारे पास हमारी कॉलोनीज बरकरार रहें। क्योंकि देखिए world war ii के बाद ये जो इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र हैं ये तो यही सोच के बैठे थे कि हमारी इकॉनमी को रिवाइव हमारी कॉलोनीज ही करेंगी, ठीक है, इसीलिए वो अपनी कॉलोनीज को और ख़ास तौर पर अपनी अफ्रीकन कॉलोनीज को गिव अप करने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि अफ्रीका से ही एक बहुत बड़ी संख्या में रिसोर्सेस यूरोप को जाता था, राइट। और अफ्रीका से मिले रिसोर्सेज के दम पर ही तो विश्व युद्ध लड़ा गया है, राइट। मतलब अफ्रीका के बाद जो स्क्रैम्बल ऑफ अफ्रीका मैंने आपको बताया था, उसके बाद ही तो राष्ट्रों में इतनी हिम्मत आई कि अब हम युद्ध लड़ सकते हैं आपस में। उसके बाद तो जर्मनी जैसे राष्ट्र जो है वो अग्रेशन की तरफ बढ़े, राइट। सो कॉलोनियल एरा खत्म होगा, इंटरनेशनल कम्युनिटी में ये सेंस जो है वो पहले ही आ गई थी नाइनटीन फिफ्टीज़ में ही, जब ये कमेटी एस्टेब्लिश हुई। स्पेशल कमेटी के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, अलग से मैंने बोला सेशन लूंगा, वहां पर आएगी ये। Demonstrating that even though some nations continue to struggle for independence, ठीक है, in the eyes of international community colonial era was ending, colonial era खत्म हो रहा था। तो नाइनटीन सिक्सटीज़ के बाद आप मान सकते हैं कि कॉलोनियल एरा खत्म है। उसके बाद तो फिर इवेंचुअली दो देश जो है वो, क्योंकि ये जो कमिटीज़ बनी इन्होंने एस्टिमेट दिया कि कोई पर्टिकुलर देश जो है वो पाँच साल में, दस साल में, पंद्रह साल में तैयार हो जाएगा डिकोलोनाइज होने के लिए, और उनको मतलब नॉट एग्जैक्ट लेकिन उसी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो है वो उनको डिकोलोनाइज किया भी गया कुछ राष्ट्रों को। कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास, राइट। आगे बढ़ते हैं। The process of decolonisation coincided with the new cold war. अब देखिए यहाँ पर Cold War भी चल रहा है, इधर डीकोलोनाइजेशन भी चल रहा है, उधर Cold War भी चल रहा है। किसके बीच में? Soviet Union and United States. मतलब क्या, डीकोलोनाइजेशन से क्या क्रिएट हो रहे हैं?
न्यू नेशंस। और न्यू नेशंस जो बन रहे हैं उनको क्या चाहिए? इकोनॉमिक सपोर्ट। और दुनिया में दो इकोनॉमिक सपोर्ट देने के लिए बड़ी शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं? यूएस और यूएसएसआर। ठीक है, यूएसएसआर क्या कह रहा है कि कम्युनिज्म अपनाओ, सोशलिज्म अपनाओ, पॉलिटिकल सपोर्ट देने को तैयार है यूएसएसआर। क्यों? क्योंकि इन सभी नेशंस में कम्युनिस्ट पार्टीज जो हैं वो बढ़ चढ़कर, जिनको सपोर्ट यूएसएसआर से ही आ रहा है, ये कम्युनिस्ट पार्टीज बढ़ चढ़कर जो है वो प्रचलन कर रही हैं। ठीक है, और मतलब कहने का मतलब कि ऐसे आसार दिखते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर सरकार बनी तो कम्युनिस्ट लोगों की सरकार बन जाएगी इन नए नेशंस में। और दूसरी साइड यूएस क्या कह रही है कि नहीं, यहाँ पर जो है वो एक डेमोक्रेटिक सरकार बननी चाहिए। ठीक है, उसके लिए यूएस जो है वो अपने एंड से स्टिमुलस पैकेजेस देने को तैयार है कि हम आपको पैसे, रिसोर्सेज, इंडस्ट्री सेटअप करेंगे, हम आपको इंडस्ट्री रेवोल्यूशनाइज करेंगे, आप डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर बनाइए ताकि आप हमारे साथ ट्रेड, हमारे, हमारी जितनी भी कंपनीज है हमारे लिए जो है वो अपने नेशन का दरवाजा खुला रखें। तो यूएस क्या चाहता है? इकोनॉमिकली कॉलोनाइज करना। यूएसएसआर क्या चाहता है कि अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी नए देशों पर थोपी जाए। तो डीकोलोनाइजेशन के साथ साथ ये Cold War जो है वो चल रहा है। और Cold War क्या कर रहा है? Cold War की वजह से नए देश जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं खेमे में। कुछ देश जो है वो यूएसए के साथ जुड़ रहे हैं, कुछ देश यूएसएसआर के साथ जुड़ रहे हैं। ठीक है, and with the early development of United Nations. आगे बढ़ते हैं, आई होप समझ आया होगा आपको। Now decolonisation was often affected by super power competition. Decolonisation में अगला इफेक्ट किसका आता है? सुपर पावर कंपटीशन का। ठीक है, and had a definite impact on evolution of the competition. कौन सा कंपटीशन? देखिए, वैसे तो यूएन ये बोलता है कि सभी राष्ट्र जो है वो बराबर होंगे, सभी को बराबर की जो है वो अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए, लेकिन हमें भली भांति पता था कि Cold War के दौरान यूएसएस और यूएसएसआर बड़े राष्ट्र थे। फिर धीरे धीरे इकॉनमी जो है वो यूके की भी रिवाइव करी, फ्रांस की भी रिवाइव करी, जर्मनी की इकॉनमी भी रिवाइव करी, उधर जापान, एशिया में जापान और चाइना की इकॉनमी ने रिवाइव किया, वहाँ पर धीरे धीरे इंडिया की इकॉनमी भी जो है वो स्ट्रांग बनती जा रही थी। तो जो ट्रेडिशनल दो बड़ी शक्तियाँ बनी world war ii के बाद, उनकी जगह नया कंपटीशन आने लगा ना मार्केट में। धीरे धीरे ये सब कंट्रीज जो डेवलप करी, ये भी तो कंपटीशन के रूप में खड़ी हुई ना। भले ही भारत और चाइना, जैसे चाइना और भारत ने पहले मार्केट की तरह सर्व किया, लेकिन फिर चाइना जो है वो आज दुनिया का वन ऑफ द मोस्ट जो है वो मतलब बिगेस्ट एक्सपोर्टर और प्रोड्यूसर नेशन है। भारत भी उसी डायरेक्शन में काम कर रहा है, धीरे धीरे भारत में भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आएगा, भारत भी बड़ा जो है वो प्रोड्यूसिंग राष्ट्र बनेगा। ठीक है, so evolution of that competition, नया कंपटीशन बना, नए सुपर पावर कंपटीशन तो था ही, ठीक है, और इस सुपर, सुपर पावर कंपटीशन की वजह से जो नया कंपटीशन है इस पर भी इम्पैक्ट था उसका, राइट। और ये सब डीकोलोनाइजेशन की वजह से हुआ, क्योंकि ये तो इन्हीं राष्ट्रों का नाम लिया ना मैंने, अब ले, देख लीजिए नाइजीरिया है, नाइजीरिया भी धीरे धीरे एक जो है वो बड़े एक्सपोर्टर, अभी तो फिलहाल इंपोर्टर है लेकिन एक्सपोर्टर के रूप में भी उभर कर आएगा नाइजीरिया, ठीक है। इजिप्ट बड़ी शक्ति के रूप में धीरे धीरे उभर कर आया। साउथ ईस्ट एशिया में कई एक्सपोर्टर राष्ट्र हैं, वो सब डिकोलोनाइजेशन के बाद ही तो हुए। तो शुरुआती जो ट्रेडिशनल सुपर पावर्स है, डिकोलोनाइजेशन के बाद जो है वो अन्य सुपर पावर्स तो नहीं, लेकिन चलो रीजनल पावर्स तो बनी, right. Now it also significantly change the pattern of international relations in a more general sense. International relations जो है वो बदले डीकोलोनाइजेशन की वजह से। पहले तो यूएस, देखिए जब तक Cold War चला तो यूएसए और यूएसएसआर को लेकर, कैपिटलिस्ट और कम्युनिस्ट राष्ट्रों को लेकर जो है वो international relations उसी, मतलब उसी दायरे में रहे। फिर उसके बाद ग्लोबलाइजेशन के ज़माने में जब यूएसए जीत गया और फिर ग्लोबलाइजेशन का जो ज़माना आया, उस ज़माने में ये सभी राष्ट्र जो हैं वो इंपोर्टर नहीं बनना चाहते थे, अब वो एक्सपोर्टर बनना चाहते थे नए राष्ट्र जो हैं वो, क्योंकि टेक्नोलॉजीज इंपोर्ट करने के लिए अब मान लीजिए कि यूएस जो है वो कह रहा है कि आप जो है वो केवल हमारा सामान खरीदेंगे, लेकिन दूसरी साइड जापान कह रहा है कि आप हमसे टेक्नोलॉजी खरीदिए ना, हम आपको टेक्नोलॉजी बेचते हैं, आप वो सामान प्रोड्यूस करना शुरू कीजिए। तो कई डिकोलोनाइज्ड देश जो है वो एक्सपोर्टर के रूप में भी उबले, उभरे। सो डीकोलोनाइजेशन की वजह से international relations में बदलाव आया बहुत बड़े लेवल पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं Cold War का फेज क्या है, Cold War के दौरान क्या हुआ, Cold War को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, the Cold War has been the open yet restricted rivalry that developed after World War between the United States and Soviet Union and their respective allies. Respective allies word जोड़ना जरूरी है, लेकिन क्योंकि केवल यूएसए और यूएसएसआर नहीं लड़ रहे थे आपस में, उनके एलाइज भी लड़ रहे थे, ठीक है। यहां पर देखिए ओपन येट रिस्ट्रिक्टेड, ओपन इसलिए कि ट्रूमैन की डिक्लेरेशन से Cold War को डिक्लेयर कर दिया गया, ठीक है, खुले मैदान में आकर नहीं लड़ रहे हैं, इसलिए रिस्ट्रिक्टेड है। रिस्ट्रिक्टेड कहां तक है कि वो राष्ट्रों की इकोनॉमी को मैनिपुलेट कर रहे हैं। आज भी हो रहा है, ऐसा नहीं है कि Cold War जैसा माहौल आज भी नहीं है, लेकिन तब जो है वो दो बड़े राष्ट्र कौन थे, यूएसए और यूएसएसआर थे, उसके बाद यूएसए और चाइना, और अब जो है वो अब भी उस यूएसए और चाइना और यूएसएसआर इन्हीं देशों का जो है वो एक मिश्रित सा रूप है, ठीक है, Cold War का। सो Cold War तो अभी भी आप मतलब उस, उस लेवल का Cold War नहीं है जिस लेवल का Cold War यूएसए और यूएसएसआर में चला, ठीक है।
ओपन था जो बिल्कुल ही, समझ रहे हैं आप, ओपन था क्योंकि पूरी दुनिया को पता था कि यूएसए और यूएसएसआर पावर स्ट्रगल चल रहा है। और रिस्ट्रिक्टेड इसलिए था क्योंकि वो सैन्य लेवल पर नहीं आ रहा था, खुले मैदान पर लड़ने के लेवल पर नहीं आ रहा था, है ना। वो ज़्यादा से ज़्यादा देश अपने साइड जोड़ने की तरफ आ रहा था। और मैंने यूएसए की पॉलिसी बताई, यूएस की पॉलिसी क्या थी? Economic health provide, economic help provide करना, इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश करना, ताकि जो भी रिसिपिएंट राष्ट्र है उसकी इकोनॉमी यूएस रेगुलेट कर सके। और दूसरी साइड यूएसएसआर की स्ट्रेटेजी क्या थी कि उस देश में कम्युनिस्ट जो पार्टीज है या जो कम्युनिस्ट एलिमेंट्स है उनको प्रमोट करना, ताकि वहां पर ऐसी सरकार बने, ऐसी सोशलिस्ट सरकार बने जिसके इंटरेस्ट यूएसएसआर के इंटरेस्ट से अलाइंड हो, ठीक है, जिसे यूएसएसआर बैठे बैठे मॉस्को से जो है वो कंट्रोल कर सके। सो दोनों ही शक्तियां, यूएसए और यूएसएसआर दोनों ही शक्तियां कंट्रोल करना चाहती थी। यूएसए रिप्रेजेंट कर रहा था जो ऑलरेडी पुराना एग्जिस्टिंग कैपिटलिस्ट ऑर्डर है, उसका नया रिप्रेजेंटेशन यूएसए था, जिसका पुराना रिप्रेजेंटेशन ब्रिटिश के पास था, उसको अब यूएस रिप्रेजेंट कर रहा था। ब्रिटिश का ही बच्चे हैं, मतलब ब्रिटिश का ही लड़का है यूएस, राइट। और दूसरी साइड यूएसएसआर जो है वो नया सोशलिस्ट ऑर्डर जो है वो रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये नया ऑर्डर वर्सेस पुराना ऑर्डर ही है। नेक्स्ट देखिएगा, the cold war was waged on political, economic and propaganda front होना चाहिए था, फ्रेंड्स नहीं यहाँ पे, propaganda fronts and had only limited resources to weapons. Weapon के लेवल पर बहुत क-, क्यूबा का जो कॉन्फ्लिक्ट रहा है, क्यूबा में जो सीन मतलब एक सिचुएशन एक खड़ी हुई, वहां पर जो है वो आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हुआ है। उसके अलावा बहुत कम जो है वो स्पाइज के लेवल पर, एक साइड सीआईए दूसरी साइड केजीबी, स्पाइज के लेवल पर तो हुआ ही है आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट, लेकिन वो लोगों को नजर नहीं आता, ठीक है। अदरवाइज बाकी जो कॉन्फ्लिक्ट है वो पॉलिटिकल है, ज़्यादा से ज़्यादा राष्ट्रों को यूएस चाहता है हमारे साथ साथ जुड़े और यूएसएसआर चाहता है हमारे साथ जुड़े। तो पिछले कल जो, अ, पिछले सेशन में मैंने जो आपको मैप दिखाया है, उस मैप में आपने ध्यान से देखा होगा कि जो कुछ राष्ट्र जिनको जो है वो मार्शल प्लान के तहत, अ, मतलब, अ, मिला है स्टिमुलस, वो राष्ट्र जो है वो यूएसए के कंट्रोल में रहे, और जिसको जो है वो, अ, मोलोतोव प्लान के तरह, तहत जो है वो स्टिमुलस मिला, वो सब यूएसएसआर के कंट्रोल में रहे, ठीक है। इकोनॉमिक एंड प्रोपेगेंडा चलाया गया। आज भी जिसको कॉमी फियर कहते हैं, यूएस में भली भांति आज भी प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जो कम्युनिस्ट राष्ट्र हैं वो अपने देश, अपने, अपने लोगों को तड़पाते हैं, अपने लोगों को भूखा रखते हैं, अपने लोगों को मारते हैं, ठीक है। और यूएसएसआर या रशिया में आज भी ये प्रोपेगेंडा चलता है, या यूरोप में आज भी ये प्रोपेगेंडा चलता है कि यूएसए का जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो बर्बाद है। और ये सच भी है, दोनों बातें सच है। यूएसए का हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो वहाँ के लोगों को बर्बाद कर रहा है। यूएसए का एजुकेशन सिस्टम, यूएसए का, अ, मतलब जो डेप्ट का सिस्टम है वो वहाँ के लोगों को बर्बाद कर रहा है। होमलेस वहाँ पर भी बहुत हैं। कैपिटलिस्ट इकॉनमी की वजह से भी मौतें बहुत हुई हैं, लेकिन जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है वहां पर यूएस, वहां पर कम्युनिस्ट इकोनॉमी की बुराइयां दिखाई जाती हैं। जो कम्युनिस्ट इकोनॉमी है यूएसएसआर या रशिया की, वहां पर क्या दिखाया जाता है, वहां पर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की कमियां दिखाई जाती हैं। तो प्रोपेगेंडा के फ्रंट पर युद्ध छिड़ा, पॉलिटिकल फ्रंट पर युद्ध छिड़ा और इकोनॉमिक फ्रंट पर युद्ध छिड़ा। दोनों एक दूसरे की इकोनॉमी, इकोनॉमी को बस्ट करना चाहते थे। स्पेस वॉर छिड़ा, ठीक है। एक साइड जो है वो रशिया, अ, ने कोशिश करी कि वो चांद में पहले पहुंचे, दूसरी साइड, अ, यूएस ने जो है वो चांद में सबसे पहले इंसान को उतार दिया 1969 में। फिर बाद में जो है वो ऐसी थ्योरी निकली कि नहीं, ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन ऐसा इसलिए किया गया ताकि यूएस, यूएसएसआर के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट, एग्जॉस्ट किया जा सके, ठीक है। तो इकोनॉमिक फ्रंट पर भी युद्ध छिड़ा है, पॉलिटिकल फ्रंट पर छिड़ा है कि ज़्यादा से ज़्यादा देशों को अपने कंट्रोल में रखा जाए, और प्रोपेगेंडा तो चलाया ही गया दोनों राष्ट्रों द्वारा या दोनों तरह के गवर्नमेंट स्ट्रक्चर द्वारा, not just the only nations of USA and USSR but their allies, right, उन्होंने भी प्रोपेगेंडा चलाए हैं। नाउ वाइल अब ऐसे में भारत की क्या है, ऐसे में भारत की पॉलिसी है आइसोलेशन की। भारत दूर है, भारत इनके मुद-, इनके युद्ध में उलझ ही नहीं रहा, क्योंकि भारत को पता है कि हमें दोनों की जरूरत है। आगे मैं आपको बताऊंगा भारत की आइसोलेशन की जो पॉलिसी है, ठीक है, भारत को पता है कि यूएस की भी जरूरत है और यूएसएसआर की भी, तो जरूरत पड़ने पे भारत यूएस के साथ भी जुड़ जाता है, जरूरत पड़ने पे भारत यूएसएसआर के साथ भी जुड़ जाता है, दोनों की जरूरत है भारत को, ठीक है। Now, while the United States generally supported the concept of national self-determination, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट का क्या कॉन्सेप्ट है कि जो देश है वो खुद डिसाइड करेगा कि वो एक कम्युनिस्ट राष्ट्र बनना चाहता है, एक डेमोक्रेटिक राष्ट्र बनना चाहता है, डेमोक्रेटिक में भी किस तरह का एक पार्लियामेंट्री सिस्टम बनाना है या प्रेसिडेंशियल सिस्टम बनाना है, तो या मतलब कानून क्या होने चाहिए, नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन है, उस देश की जनता की खुद की जो है वो खुद का डिटर्मिनेशन है जनता का, लेकिन ठीक है, रिपब्लिक होना, डेमोक्रेसी होना तो अनिवार्य माना ही इन्होंने। डेमोक्रेसी किस तरह की होगी उस पर आगे चर्चा छोड़ दी गई, self determination. It also had strong ties to its European allies who had imperial claims on their former colonies, ठीक है। अब united states जो है वो यूरोपियन अलाइज से जुड़ा, यूनाइटेड, यूनाइटेड स्टेट ने ब्रिटेन को उधार दे रखा है बहुत, ठीक है, मैंने बता-, बताया ना world war ii का उधार ब्रिटेन ने 2007 में जाके चुकाया है, बिलियंस में उधार दिया। मैंने आपको बताया था ना वो जो स्टिमुलस था 13 बिलियन डॉलर का, ठीक है, किस किस को, ब्रिटेन को, फ्रांस को, इटली को, डेनमार्क को, जर्मनी को, राइट। और यही सब राष्ट्र जो है वो अपनी कॉलोनीज को बनाकर रखना चाहते हैं, लेकिन यूएस कहता है कि नहीं, नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन होना चाहिए, उस राष्ट्र की जनता डिसाइड करेगी कि वो क्या चाहती है, कोई इंपीरियलिस्टिक शक्ति नहीं डिसाइड करेगी कि उसका, उन, उस जनता का क्या होगा। तो यहाँ पर यूएस का इंटरेस्ट भी है और कॉन्फ्लिक्ट भी है, दोनों चीजें हैं यूरोपियंस के साथ, ठीक है।
और दोनों से ही फायदा बना रहा है यूएस, इंटरेस्ट से भी और कॉन्फ्लिक्ट से भी, दोनों डायरेक्शन से कमा रहा है पैसे। आगे बढ़ते हैं। Now the cold war only served to complicate the US position. US की पोजीशन को कॉम्प्लिकेट किया, कैसे देखिएगा। As US support for decolonization was offset by an American concern over communist expansion and Soviet strategic ambitions in Europe. देखिए, यूएस चाहता था कि ज्यादा से ज्यादा देश डीकोलोनाइज हों, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा देश डीकोलोनाइज हों ताकि वहां पर वो अपना इकोनॉमिक जो है वो स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश कर सके, उन देशों को अपनी इकोनॉमी में उलझा सके। लेकिन अगर देश डीकोलोनाइज होगा तो उस देश की वनरेबिलिटी बढ़ जाती है कि वो यूएसएसआर के साथ जुड़ जाए, ये भी तो चांसेस बन जाते हैं ना, क्योंकि जो डीकोलोनाइज देश है और यूएस किस, किस पॉइंट की एडवोकेसी कर रहा है, नेशनल सेल्फ डिटर्मिनेशन की। मान लीजिए अगर वो देश यही डिसाइड करता है कि हम तो यूएसएसआर के साथ जुड़ेंगे, या ऐसा नहीं डिसाइड करता, मतलब यूएसएसआर के साथ जुड़ने का मतलब यह है कि हम एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करेंगे या हम एक सोशलिस्ट गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करेंगे, अगर वो ऐसा डिसाइड करता है तो वो तो साफ-साफ यूएसए के लिए एक बहुत बड़ा ब्लंडर हो जाएगा, राइट। फिर से पढ़ते हैं पॉइंट, देखिएगा। The Cold War only served to complicate US position as US support for decolonization was offset by an American concern over communist expansion and Soviet strategic ambitions in Europe. देखिए, अब यूएस डीकोलोनाइजेशन, अब यूएस को यूरोपियन कंट्रीज के साथ भी बनाकर रखनी है, ठीक है। अब यूरोपियन कंट्रीज चाहती हैं कि डीकोलोनाइजेशन ना हो, यूएस चाहता है कि डीकोलोनाइजेशन हो, लेकिन जो डीकोलोनाइज्ड कंट्री हो वो सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट कंट्रीज में ना कन्वर्ट हो। और यूएस इसलिए भी चाहता है कि डीकोलोनाइजेशन हो क्योंकि यूएसएसआर का यूरोपियन कंट्रीज पर जो है वो प्रेशर बढ़ता जा रहा है, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये यूरोपियन कंट्रीज डीकोलोनाइज ना करें यूएसएसआर के कॉन्फिडेंस में आकर, इसीलिए जल्दी से जल्दी इनको डीकोलोनाइज करना जरूरी भी है। लेकिन यूरोपियंस के साथ भी रिलेशन बनाकर रखना है और इस बात का भी ध्यान रखना है कि ये डीकोलोनाइज नेशन कहीं सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट राष्ट्रों में ना कन्वर्ट हो जाएं। तो यूएसए के लिए काफी कॉम्प्लिकेटेड है माहौल, आप देख ही रहे हैं कितने सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, several of the NATO allies. अब नेटो आपको पता है, North Atlantic Treaty Organization. NATO आप मुझे बताएंगे कैसे बनी थी, कल मैंने इसका जिक्र किया था, राइट। नेटो पे भी अलग से टॉपिक आएगा। Asserted that their colonial possessions provided them with economic and military strength, economic and military strength that would otherwise be lost to the alliance. अब देखिए, अब नेटो के जो राष्ट्र हैं, जिसमें से ब्रिटेन, फ्रांस भी एक हिस्सा था, इटली वगैरह हिस्सा है इसके, इन्होंने ये कहा कि जो हमारी कॉलोनियल पोजीशंस है, इन्होंने किसको कहा? यूएन को तो कहा ही, नेटो को भी कहा और यूएस को, स्पेशली यूएस को बताना चाह रहे हैं बात ये, क्योंकि वो इनका बेनिफैक्टर है इस समय, राइट। उन्होंने ये कहा कि जो हमारी कॉलोनियल पोजीशंस हैं वो हमें इकोनॉमिक और मिलिट्री स्ट्रेंथ देती है, और अगर को, अगर कल को कोई विश्व युद्ध फिर से छिड़ता है, मान लीजिए कल को अगर फिर से कोई बड़ा कॉन्फ्लिक्ट उभर कर आए, अगर World War III होता है, तो उस समय, उस समय एलाइज को, जो अलायंस है या जो एलाइज शक्तियां हैं, उनको इकोनॉमिक और मिलिट्री स्ट्रेंथ यही कॉलोन-, कॉलोनियल पोजीशंस देंगी। अगर ये कॉलोनियल पोजीशंस हमारे बीच नहीं रही, हमारे पास नहीं रही, तो हमें मदद नहीं मिलेगी। इसीलिए ना, इसीलिए आप ध्यान दीजिएगा, नाइनटीन फोर्टीज़ या नाइनटीन फिफ्टीज़ में ही ज़्यादातर देश डिकोलोनाइज नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? क्योंकि ये वेट किया जा रहा था कि ऐसा माहौल बने, क्योंकि देखिए नाइनटीन फोर्टीज़ के जस्ट बाद जो है वो वैसे तो तीसरा विश्व युद्ध होने की संभावना नहीं थी, क्योंकि इकोनॉमी सबकी वीक थी, ठीक है, बट स्टिल ज़्यादातर देश जो है वो रिस्क नहीं लेना चाहते थे, इसलिए डीकोलोनाइजेशन का प्रोसेस बहुत स्लो रखा गया, बहुत ग्रेजुअल रखा गया, ताकि देखिए दोनों साइड से खेल रहे हैं वो लोग, ताकि World War III की जो, World War III के होने की जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो भी घटती जाएं और जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनकी इकोनॉमी भी डेवलप होती जाए, इतनी डेवलप हो जाए कि अगर विश्व युद्ध छिड़ता है तो उन्हें इन कॉलोनीज पर डिपेंडेंट ना रहना पड़े, राइट। इसलिए इन कॉलोनीज को डिकोलोनाइज कर दें। लेकिन आप ध्यान दीजिएगा यहां पर, ये जो कॉलोनीज डिकोलोनाइज की गई है ना, इनसे उठाया गया है अपना military as well as administrative, military as well as administrative structure उठाया है इन कॉलोनियल राष्ट्रों ने, लेकिन अपना इकोनॉमिक सिस्टम तो थोपा है ना इन्होंने, तो इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन तो बरकरार है, लेकिन मिलिट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट अब उन राष्ट्रों से तीसरे विश्व युद्ध के सिनेरियो में नहीं मिलेगा। ठीक है, समझते हैं आप ये बात। आगे बढ़ते हैं। नाउ नेक्स्ट देखिएगा, nearly all United States, nearly all the United States European allies, United States के बाद यहाँ पर common European allies believed that after their recovery from World War II, their colonies would finally provide the combination of raw materials and protected markets for finished goods that would cement the colonies to Europe. देखिएगा, ज़्यादातर यूरोपियन शक्तियां तो यही मान रही थी कि World War II के बाद उनकी कॉलोनीज नहीं छूटेंगी, और वो विश्व युद्ध लड़ने के लिए इतना कॉन्फिडेंट इसीलिए भी थी क्योंकि उन्हें पता था कि जो इकोनॉमिक लॉस होगा उसको वो रिकवर कर लेंगे अपनी कॉलोनीज से, जैसे कि World War I के बाद उन्होंने कर लिया। ठीक है, लेकिन डीकोलोनाइजेशन का प्रेशर इतना ज़्यादा रहा कि ज़्यादातर देश जो हैं वो डिकोलोनाइज हो गए फिफ्टीज़ में, सिक्सटीज़ में, एंड देन फाइनली सेवेंटीज़ में मैक्सिमम देश जो है वो डिकोलोनाइज हो गए, खासतौर पर अफ्रीका और एशिया के, ठीक है। लेकिन जो यूरोपियन एलाइज या united states और यूरोपियन एलाइज जो कंट्री है वो तो यही मानकर चल रही थी कि उनकी कॉलोनीज उनके साथ जुड़ी रहेंगी और जब इकॉनमी धीरे-धीरे रिकवर करेगी तो ये रॉ मटेरियल उठाएंगे कहाँ से, अपने कॉलोनीज से, और प्रोटेक्टेड मार्केट भी बनी रहेंगी वो कॉलोनीज। लेकिन डीकोलोनाइजेशन का इंटरनेशनल प्रेशर यूएन पर बहुत ज़्यादा था, इसीलिए डीकोलोनाइजेशन हुआ भी। लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है कि डीकोलोनाइजेशन हुआ है? जैसे कि मैंने कहा ना, केवल मिलिट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव डीकोलोनाइजेशन हुआ है, लेकिन इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन अभी भी बरकरार है। अभी भी वो राष्ट्र रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं यूरोपियन कंट्रीज को, और अभी भी वो राष्ट्र एक प्रोटेक्ट, एक प्रोटेक्टेड मार्केट्स की तरह काम कर रहे हैं यूएस और यूरोपियन कंट्रीज के लिए, ठीक है। भले ही यूएस और यूरोपियन कंट्रीज का डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ना हो, लेकिन इन थर्ड वर्ल्ड की ये जो जितनी भी कंट्रीज है यहाँ पर पपेट गवर्नमेंट्स इन्हीं की ही हैं, ठीक है। पपेट गवर्नमेंट्स इन्हीं की ही हैं आज भी, इन्हीं यूरोपियन और यूएस और यूरोपियन कंट्रीज की, ठीक है। भारत एक्सेप्शन है या नहीं है, लंबी डिटेल है, लंबी, अ, मतलब डिटेल नहीं, लंबी डिबेट है, लंबा डिस्कशन है, समझाऊंगा आगे मैं आपको। धीरे-धीरे डेवलप करते हैं कि भारत क्या इन कैपिटलिस्ट राष्ट्रों के अभी भी कंट्रोल में है या कितने लंबे समय कंट्रोल में रहा, शुरुआती सरकार ने क्या किया इसके, इसको लेकर, तो पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया में समझाऊंगा आपको मैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Now the alternative of allowing the colonies to slip away perhaps into the United States economic sphere, देख रहे हैं आप, यूनाइटेड स्टेट के इकोनॉमिक स्फीयर में ही इन इकोनॉमी को छोड़ दिया जाना सही रहेगा। किसके लिए? इन ब्रिटिश इंपीरियलिस्टिक शक्तियों के लिए, राइट। यूएस का जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो in not British, European economic, जो ये यूरोपियन इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र हैं, इनकी क्या है, इनकी कॉलोनीज हैं अफ्रीका में, एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में और साउथ अमेरिका में। सो इन यूरोपियन कंट्रीज को अपनी इकोनॉमी को आज़ा-, अपनी कॉलोनीज को आज़ाद करना पड़ा मजबूरन। कुछ ने लड़कर आज़ादी ली, कुछ को जो है वो पेपर, अ, परमिशन मिल गई आज़ाद होने की, लेकिन अंत में ये इकोनॉमिकली कॉलोनाइज कर दिए गए किसके द्वारा, या तो यूएसए द्वारा और या तो पॉलिटिकली कॉलोनाइज कर दिए गए किसके द्वारा, यूएसएसआर द्वारा, ठीक है। लेकिन यूएसएसआर कामयाब रहा केवल अपने आस पड़ोस के देशों को पॉलिटिकली कॉलोनाइज कर रही है। पॉलिटिकली कॉलोनाइज, पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन एक जो है वो नया टर्म है, आगे मैं आपको धीरे-धीरे समझाऊंगा किस सेंस में यूज होता है। एग्जैक्ट पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन के सेंस में नहीं यूज होता, लेकिन इन्फ्लुएंस, राइट। यूएसएसआर की जो एलाइड देश थे वो सब सोशलिस्ट राष्ट्र थे, इसीलिए ऐसा नहीं है कि कोई कैपिटलिस्ट राष्ट्र जो है वो यूएसएसआर के साथ जुड़ा है, जुड़ा भी हुआ है लेकिन वो लाल रंग में नहीं दिखाया जाता फिर वो, राइट। आगे बढ़ते हैं।
यही पॉइंट एक बार फिर से पढ़ते हैं, right. The alternative of allowing the colonies to slip away perhaps into the United States economic sphere or that of another power was unappealing to every European government interested in post-war stability. European government तैयार नहीं थी यूएसए यूएसएसआर के हाथों में देने को अपनी कॉलोनीज को, लेकिन उनको छोड़नी पड़ी अपनी कॉलोनीज, क्योंकि अगर यूएसए से उन्हें सपोर्ट चाहिए तो डीकोलोनाइजेशन करना ही पड़ा। लेकिन यहाँ पर शर्त यही रही कि डीकोलोनाइजेशन ग्रेजुअल रहा, फिर अचानक से नहीं किया गया, ठीक है। Now although the US government did not force the issue, it encouraged the European imperial powers to negotiate, negotiate an early withdrawal from their overseas colonies. US ने डराया धमकाया नहीं कि आप, आप नहीं करेंगे तो हम आपको इकोनॉमिक सैंक्शंस नहीं देंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि हम ये बात भली भांति समझते हैं कि आपकी इकोनॉमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी कॉलोनीज, लेकिन आपको डिकोलोनाइज तो करना ही पड़ेगा। तो आपको इतनी छूट दी जाती है कि आप अगले 10-15 साल में बेस्ट पॉसिबल तरीका अपने लिए निकालें कि किस तरह आप डिकोलोनाइज करना चाहते हैं, लेकिन आपको डिकोलोनाइज जल्द से जल्द करना ही पड़ेगा। इसीलिए इस बात को यूरोपियन शक्तियों ने भी समझा कि यूएस की भी हमें ज़रूरत है और यूएस की ये मीठी धमकी हमें माननी पड़ेगी, अदरवाइज यूएसएसआर हमें डोमिनेट कर जाएगा। अगर हमने यूएस का साथ नहीं लिया, यूएस की मीठी धमकी को नहीं माना डिकोलोनाइजेशन की, तो हमें यूएसएसआर ना कहीं अपने कब्जे में ले ले, ठीक है। इसलिए जो मैक्सिमम इंपीरियलिस्टिक यूरोपियन शक्तियां हैं उन्होंने यूएसए की ये बात मानी और एक एक करके उन्होंने अपनी कॉलोनीज को छोड़ भी दिया, right. Now the United States granted independence to the Philippines. अब एग्जाम्पल देखते हैं। अब यूनाइटेड स्टेट को कहा गया कि आप अपनी कॉलोनीज छोड़िए सबसे पहले तो, तो यूनाइटेड स्टेट ने सबसे पहले अपनी कॉलोनी 1946 में छोड़ दी, ठीक है। अन्य एग्जाम्पल देखते हैं। However, However, as the Cold War competition with Soviet Union came to dominate US foreign policy concern in late 1940s and 1950s, the Truman and Eisenhower administrations, ये दोनों प्रेसिडेंट रहे हैं, ठीक है, आइजनहावर एंड ट्रूमैन जो हैं वो यूएस के प्रेसिडेंट रहे हैं। Administration grew increasingly concerned that as the European powers lost their colonies or granted them independence, Soviet supported communist parties might achieve power in these new states, which might shift the international balance of power in favor of Soviet Union and resultantly remove access to the economic resources from US allies. देखिए मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, यूएस को भय ये था कि जिन यूरोपियन कंट्रीज ने अपनी कॉलोनीज को डीकोलोनाइज कर दिया है उन कॉलोनीज में कहीं यूएसएसआर द्वारा बैक्ड सोवियत सरकारें ना बन जाएं।
ठीक है, क्योंकि जहां पर यूएसए इकोनॉमिक सैंक्शंस दे रहा है वहां पर यूएसएसआर सरकारें एस्टेब्लिश करवा रहा है। ठीक है, तो अगर वहां पर यूएसएसआर द्वारा बैक्ड सोवियत सरकारें बन गई, या मान लीजिए नॉट सोवियत लेकिन कम्युनिस्ट या सोशलिस्ट सरकारें बन गई, तो वो ऑटोमेटिकली यूएसएसआर के स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में आ जाएंगे, यूएसए के स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस से बाहर निकल जाएंगे। ठीक है, इसीलिए जल्द से जल्द उनको अपने कंट्रोल में करना जरूरी है। लेकिन अब यहां पर आपको यह ध्यान देना है कि ये जो नए इंडिपेंडेंट राष्ट्र हैं, क्या इनके पास दो ही ऑप्शन थे, यूएसए और यूएसएसआर से जुड़ना? नहीं, ऐसा नहीं है। जिन जो गरीब थे उनके पास तो यही दो ऑप्शन थे, लेकिन जो रिसोर्स रिच नेशन थे उन्होंने कहा कि नहीं, हम अपने इकॉनमी को खुद एस्टेब्लिश करेंगे। उनको फिर एक एक करके टारगेट किया गया, जैसे कि जो अरेबियन कंट्रीज हैं जिनके पास तेल बहुत ज़्यादा है, ठीक है, अफ्रीकन कंट्रीज है जिनके पास आयरन को, iron, cobalt, copper, oil, gas और मतलब और सभी तरह के नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं। उनको विवश किया गया कि वो अपनी सरकारों को यूएस के अकॉर्डिंग या यूएसएसआर के अकॉर्डिंग चलाएं। यूएसएसआर ने पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज का इस्तेमाल किया और यूएसए ने अपने इकोनॉमिक स्ट्रक्चर का इस्तेमाल किया। ठीक है, तो ये पॉइंट फिर से पढ़ते हैं एक बार ताकि आपको अब की बार क्लियर हो जाए। ये मैंने आपको समझा दिया एक्चुअली, फिर से देखते हैं। लेकिन पहला पॉइंट, पहला देखिएगा। However, as the Cold War comp- uh, competition with the Soviet Union came to dominate US foreign policy concerns, है ना, सोवियत यूनियन का कंपटीशन यूएस फॉरेन पॉलिसी कंसर्न को चैलेंज करता है नाइनटीन फोर्टीज और फिफ्टीज में। कैसे? The Truman and Eisenhower administration grew increasingly concerned that the European powers lost their colonies. जिन कॉलोनीज को यूरोपियन शक्तियों ने छोड़ा है, ऐसा ना हो, और granted them independence, Soviet supported communist parties, Soviet द्वारा सपोर्टेड जो कम्युनिस्ट पार्टीज हैं, might achieve power in these new states. ऐसा ना हो कि वो शक्ति वहां पर एक्वायर कर लें, which might shift the international balance of power in favour of Soviet Union, और उससे ऐसा ना हो कि सोवियत यूनियन की शक्ति बढ़ जाए। And resultantly remove access to the economic resources. और इससे होगा क्या, अगर ये सोवियत इन्फ्लुएंस में आ गए तो जो सोवियत इन मतलब यानी कि जो यूएसएसआर के जो अलाइज देश हैं केवल उन्हीं के साथ ट्रेड करेंगे, या ज़्यादातर उन्हीं के साथ ट्रेड करेंगे, या उनके हिसाब से ट्रेड करेंगे, तो यूएसए को रॉ मटेरियल नहीं मिलेगा, यूएसए को मार्केट्स नहीं मिलेंगी। यूएसए या इस जैसे देश कैपिटलिस्ट राष्ट्र करते क्या हैं, इन राष्ट्रों से रॉ मटेरियल अपने द्वारा प्लांटेड, इनके द्वारा प्लांटेड जो डमी सरकारें होती हैं, डमी डेमोक्रेटिक सरकारें होती हैं, उनको विवश करते हैं कि बहुत सस्ते दामों पर रॉ मटेरियल्स हमें बेचें, और फिर उन रॉ मटेरियल से ये प्रोड्यूस मतलब प्रोडक्ट तैयार करते हैं और उस प्रोडक्ट को अपने द्वारा मतलब एस्टेब्लिश किए दामों पर इन्हीं कंट्रीज को वापस बेच देते हैं। ये चल रहा है यहाँ पे यूएसए की तरफ से, ठीक है, बहुत लंबे समय से चल रहा है। आगे देखते हैं। सो डमी डेमोक्रेटिक सरकारें जी हाँ एस्टेब्लिश की गई हैं अफ्रीका में, नाम से बताऊंगा एक एक करके आगे आने वाले सेशंस में। आगे देखिए।
Now events such as Indonesian struggle, example ले लेते हैं। इंडोनेशियन स्ट्रगल की वजह से, इंडोनेशियन स्ट्रगल क्या है कि डच जो है वो हमें आज़ाद करें। फॉर इंडिपेंडेंस फ्रॉम नीदरलैंड्स, 1945 से 50 तक नीदरलैंड्स से आज़ाद होने का स्ट्रगल चलता रहा। The Vietnamese war against France, France के खिलाफ वियतनाम लड़ता रहा। अब देखिए यहाँ पर जैसे वियतनाम में फिर कम्युनिस्ट सरकार जो है वो स्ट्रांग होने लगी, फिर उस कम्युनिस्ट के खिलाफ जो है वो वियतनाम, वियतकॉन्ग के साथ जो है वो युद्ध छेड़ा यूएसए ने। आगे एक्सप्लेन करूंगा, वियतनाम वाला पूरा कॉन्फ्लिक्ट समझाऊंगा। लेकिन शुरुआत में वियतनाम ने या वियतनाम के जो भी नेशनलिस्ट लीडर्स हैं उन्होंने फ्रांस के खिलाफ 45 से 54 युद्ध लड़ते रहे, ठीक है, स्ट्रगल चलता रहा। And nationalist and professed socialist, professed socialist take over Egypt, Egypt को टेक ओवर किया गया सोशलिस्ट द्वारा 1952 में ब्रिटेन से, और ईरान को ब्रिटेन से। Serve to reinforce such fears, such fear क्या फियर कि जो सोशलिस्ट हैं इंडोनेशिया को, वियतनाम को, इजिप्ट को, ईरान को सोशलिस्ट ने एक्वायर किया। भारत भी एक सोशलिस्ट राष्ट्र है, राइट, एटलीस्ट भारत के प्रेम्बल में तो लिखा है, ठीक है, और वो एंटर हुआ भारत के प्रेम्बल में लिखवाया गया। आप मुझे बताएंगे किस संविधान के किस संशोधन से भारत के प्रेम्बल में सोशलिस्ट वर्ड एंटर किया गया है या पहले से मौजूद था, ये भी बताएंगे आप मुझे, ठीक है, कमेंट में। Now, even if new governments did not directly link themselves to Soviet Union, ठीक है, अब ये जो नई गवर्नमेंट है इन्होंने कहा कि हमें सोवियत यूनियन से मतलब नहीं है। कई देशों ने कहा, जैसे भारत ने कहा कि हमें सोशलिज्म का आइडिया भा गया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम सोवियत सरकार के गुलाम हैं। लेकिन जब मैं आपको पोस्ट इंडिपेंडेंस बताऊंगा तो वहां पर खींचतान के दौरान भारत ने सोश-, सोवियत गवर्नमेंट को लुभाने के लिए हो सकता है कि सोशलिस्ट वर्ड को इंक्लूड करवाया हो। देखेंगे हम, चर्चा करेंगे इस, इस विषय पर भी, इस पॉइंट पर भी कि क्या यूएसएसआर को लुभाने के लिए ऐसा किया गया, उनसे सपोर्ट लेने के लिए किया गया ऐसा, ठीक है, या भारत जेन्युइनली सोशलिस्ट, क्योंकि देखिए आज़ादी के दौरान जो बड़े नेता हैं, चाहे वो बोस रहे हों, नेहरू रहे हों, गांधी रहे हों, सभी सोशलिस्ट थे ये, राइट। मतलब इनके अपने अपने अलग अलग वर्जन्स थे। यूरोपियन सोशलिज्म की तरफ नहीं था इनका झुकाव, क्योंकि गांधी जी का अपना अलग वर्जन था सोशलिज्म का, बोस का अपना अलग था, ठीक है, और नेहरू का अपना अलग था, पटेल साहब का अपना अलग वर्जन था सोशलिज्म का। लेकिन कहीं ना कहीं इनकी आइडियोलॉजी सोशलिस्ट ही थी, क्योंकि इन, इन नेताओं की कम्युनिस्ट लीडर्स से बनती नहीं थी, और कम्युनिज्म जो है वो सोशलिज्म का भी एक टाइप है, ठीक है। खैर, जब मैं आपको सोशलिज्म, कम्युनिज्म, इंपीरियलिज्म, कैपिटलिज्म सब समझाऊंगा पॉलिटिकल फिलोसफीज में, वहां पर ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पर देखिएगा, सच ये जो फियर था किसका, यूएस का, कि ये जो नए देश हैं ये किस में कन्वर्ट होंगे, ये नए देश जो हैं वो कन्वर्ट हो जाएंगे सोशलिस्ट राष्ट्रों में, और कन्वर्ट भी हुए इंडोनेशिया, वियतनाम में, ईरान में, इजिप्ट में, भारत में, right. Thus the United States used aid packages. अब united states इनको लुभाने के लिए क्या देने लगा इनको? अब देखिए, सोवियत आप राष्ट्र, सोशलिस्ट आप राष्ट्र बन तो जाएंगे, लेकिन आपकी इकोनॉमी आइडियोलॉजी पर डेवलप नहीं करेगी, इकोनॉमी तो आपकी ट्रेड पर ही डेवलप करेगी ना। और अगर आप इंटरनेशनल बूमिंग ट्रेड के साथ नहीं जुड़ेंगे, अगर जो ट्रेड पूरी दुनिया में बढ़ चढ़कर चल रहा है उसके साथ अगर आप नहीं जुड़ेंगे तो आप कैसे मुख्य धारा में आएंगे? मुख्य धारा तो कैपिटलिस्ट ट्रेड ही था, ठीक है। उसके अलावा टेक्निकल असिस्टेंस, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की जाएगी, मिलिट्री स्ट्रांग की जाए, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रांग की जाए, मिलिट्री इंटरवेंशन की गई to encourage newly independent nations in the third world to adopt governments that aligned with the West. ऐसी गवर्नमेंट एस्टेब्लिश की जाए थर्ड वर्ल्ड में जो कि वेस्ट के मोटिव्स को फुलफिल करती हो, और वेस्ट का मोटिव क्या है कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी बरकरार रहे, ठीक है, कम्युनिस्ट इकोनॉमी ना आए। तो यूएसए ऐसे में क्या देता है? यूएसए ऐसे में एड्स प्रोवाइड करता है। कैसे एड्स? टेक्निकल असिस्टेंस देता है, पैसा देता है, मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करता है या मिलिट्री को डेवलप करता है, गवर्नमेंट स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश करने में मदद करता है, राइट। आगे बढ़ते हैं। और यूएसएसआर क्या कर रहा है? यूएसएसआर जो है वो सोशलिज्म और कम्युनिज्म के आइडियाज को प्रमोट करवाता है उन देशों में पार्टीज के माध्यम से, ताकि जो राष्ट्र, ताकि जो नया राष्ट्र बने डिकोलोनाइज होकर उसमें जो सरकार आए वो एक सोशलिस्ट सरकार आए, और अगर सोशलिस्ट सरकार आती है तो वो सपोर्ट करेगी किसे? यूएसएसआर को। समझते हैं आप भली भांति। आगे बढ़ते हैं। Now the Soviet Union deployed similar tactics. Soviet Union की टैक्टिक्स को भी देख ली, देख लेते हैं, मैंने आपको समझा तो दी है। In, in an effort to encourage new nations to join communist bloc and attempted to convince newly decolonized countries that communism was an intrinsically non-imperialistic economic and political ideology. देखिए, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी से लुभाने की कोशिश करी यूएसएसआर ने कि अगर आप सोशलिज्म या कम्युनिज्म को अपनाते हैं तो वो नॉन इंपीरियलिस्टिक है, यानी कि आप जिस कॉलोनियल स्ट्रक्चर किस जिस इंपीरियलिस्टिक स्ट्रक्चर से छूटे हैं अभी अभी, अगर आप फिर से अगर कैपिटलिज्म को अपना लेंगे तो कैपिटलिज्म आपको फिर से जो है वो कॉलोनाइज कर लेगा, डायरेक्टली नहीं करेगा, इकोनॉमिकली करेगा, इसलिए आप कम्युनिज्म की तरफ आइए। तो उसके अलावा मोलोटोव, मोलोटोव प्लान तो था ही, ठीक है, जिसके तहत जो है वो इकोनॉमिक सैंक्शंस भी प्रोवाइड करे यूएसएसआर ने अपने साथ अलाइंड देशों के लिए, ताकि उनकी इकोनॉमीज डेवलप हो। लेकिन मैक्सिमम तौर पे वो क्या कर रहा था, वो एक पॉलिटिकल और आइडियोलॉजिकल जो है वो एक एज प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा था इन देशों को, मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा था कि आप कम्युनिज्म की तरफ बढ़ें। और ये कैसे कर रहा था? पॉलिटिकल पार्टीज की मदद से, ठीक है, कन्विंस करने की कोशिश कर रहा था, राइट। यहाँ लिखा है ना, देखिए, Attempted to convince newly decolonized countries that communism was an intrinsically, uh, sorry, intrinsically non-imperialist, कि जो कैपिटलिज्म है वो एक, एक तरह से आप मान सकते हैं कि इंपीरियलिज्म का ही नया रूप है। इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन कर देंगे आपका, इससे बढ़िया है आप कम्युनिस्ट राष्ट्र में कन्वर्ट हो, सोशलिस्ट राष्ट्र में कन्वर्ट हो और हमारे साथ जुड़े। Now many of the new nations resisted the pressure to be drawn into cold war. अब नए नेशंस के पास, मैंने बोला ना क्या उनके पास दो ही ऑप्शंस हैं, यूएसए या यूएसएसआर। लेकिन मैंने आपको कहा कि ऐसे राष्ट्र जो कि डेस्परेटली पुअर हैं उनको तो कोई बड़ी शक्ति का सपोर्ट चाहिए, तो उन्होंने या तो यूएसए का साथ लिया या तो यूएसएसआर का। लेकिन भारत जैसे राष्ट्र जो कि सक्षम है, उनके पास रिसोर्सेज हैं, वो अपने आप को डेवलप कर सकते हैं, they joined the non alignment movement या नॉन अलाइंड मूवमेंट, यानी कि उन्होंने कोशिश करी कि वो ना ही यूएसए और ना ही यूएसएसआर के साथ ओपनली ना जुड़ें, दोनों के साथ जुड़े रहें, किसी एक के साथ ओपनली ना जुड़ें, ताकि उन्हें दोनों से ही फायदा मिले। कैपिटलिस्ट राष्ट्रों के बैंकिंग सिस्टम से, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से भी फायदा मिले और यूएसएसआर जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कर रहा है वहाँ से भी सा-, फायदा मिले भारत को, राइट। गाना सुना होगा आपने, मेरा जूता है जापानी, जापान की तरफ से टेक्नोलॉजी, ये पतलून इंग्लिशतानी, यूएसए इंग्लिशतान की तरफ से जो है वो इज्जत मिल रही है, ठीक है, उन्होंने पैसा दिया। सर पे लाल टोपी रूसी, यूएसएसआर जो है वो इंटेलिजेंस प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, लेकिन हम बन के तो भारत ही रहेंगे, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट। तो ये गाना जो है वो भारत की उस समय के पॉलिटिकल सिनेरियो को एक्सप्लेन करता है, ठीक है। Now which was formed after Bandung conference. अब ये बैंडंग कॉन्फ्रेंस क्या है आगे आने वाले सेशन में डिटेल में पढ़ेंगे। अगर आप जानते हैं ये बैंडंग कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई है तो आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएँगे, ठीक है। In 1955 and focused on internal development. तो ये नॉन अलाइंड मूवमेंट को अभी यहाँ पर छोड़िए, अभी इसको हम इंट्रोड्यूस नहीं करेंगे। बिल्कुल बेसिक मैंने आपको बताया ना कि जो यूएसए और यूएसएसआर के साथ नहीं जुड़ना चाहते वो नॉन अलाइन हो सकते हैं, उनके पास ऑप्शन है। तो नॉन अलाइन मूवमेंट में भारत भी था, तो हम देखेंगे ये बैंडंग कॉन्फ्रेंस क्या है 1955 की और किस तरह भारत ने अपने आप को अलग किया, रा-, भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्रियों का, भारत की सरकारों का, भारत के अपोजिशन का क्या रोल है। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस में तो हम समझेंगे ही, लेकिन वर्ल्ड हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से भी समझेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सो ओके, यहाँ आज हमारा लास्ट है। सो, आज यहाँ पर हमारा टॉपिक होता है खत्म। आज हमने क्या समझा, आज हमने यूएन क्यों बना, कैसे बना, कॉन्सेप्ट तैयार करे आज हमने। हम ज़्यादा फैक्ट्स में नहीं उतरे क्योंकि हमने यूएन के बारे में कुछ ज़्यादा फैक्ट इकट्ठा नहीं करे, ना ही हमने Cold War के बारे में ज़्यादा फैक्ट इकट्ठा करे, लेकिन Cold War के बारे में कुछ चीज़ें तो मैंने आपको बताई ही, ठीक है। आज का हमारा बेसिक फंडा क्या था कि कॉन्सेप्ट प्रिपेयर करना है कि यूएन क्यों एस्टेब्लिश किया, क्या कॉन्फ्लिक्ट्स थे, क्यों एस्टेब्लिश किया गया यूएन, और Cold War की वजह से जो है वो क्या इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है।
सो, आज के सेशन को यहाँ मैं कंक्लूड करता हूँ। आई होप आपको मज़ा आया होगा और समझ आया होगा जो बिल्कुल छोटी छोटी बारीकियाँ जो मैंने बताई हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट बिल्डिंग चल रही है अभी। फैक्ट वाले टॉपिक भी आएंगे, टेंशन ना लीजिए, फैक्ट वाले टॉपिक भी आएंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट बिल्ड कर लें पहले हम, राइट? क्योंकि इन्हीं को ही आगे मैं लेकर आऊँगा, क्योंकि मैं आपको Marshall Plan, Molotov plan explain करूंगा, तो वहां पर Cold War के फैक्ट्स आते जाएंगे, ठीक है, डरिए मत। उसके बाद यूएन को अलग से पूरी, पूरा का पूरा अलग से सेशन यूएन पर लूंगा, और मेरे ख्याल से एक सेशन में कवर नहीं होगा, यूएन काफ़ी लंबा टॉपिक बनता है, तो तीन चार टॉपिक्स में यूएन जो है वो कवर करूंगा और वहाँ पर यूएन के बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगा। अभी केवल मैंने बोला ना फंडामेंटल बना लेते हैं, माइक्रो एनालिसिस पर उतरेंगे हम, ठीक है। सो आज के सेशन को करते हैं यहाँ कंक्लूड। जो क्वेश्चन मैंने पूछे हैं बीच में उनका जवाब आप मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर देंगे और अपना फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करेंगे, आपको सेशन अच्छा लगा या बुरा लगा या जैसा भी आप महसूस करते हैं मेरे सेशंस के बारे में। और अगर आपने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं या अगर बीच बीच में से देखे हैं तो make sure you watch all those previous sessions. StudyIQ के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी और उन्हीं सभी सेशंस को आप देखना शुरू कीजिए, जुड़े रहिए इस सीरीज़ के साथ, ये सीरीज़ आपको बहुत फ़ायदा करने वाली है, ठीक है। और, और अगर आप मेंस लिखने की सोच रहे हैं इस साल या अगले साल मेंस लिखने की सोच रहे हैं तो आपके लिए तो ये बहुत बेहतरीन होने वाली है सीरीज़, ठीक है। So make sure you watch all those sessions. तो आज के सेशन को मैं कंक्लूड करता हूँ, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। मेरा नाम है विशाल चौहान और अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.